ओम्श्री पर्मात्माने नमाहं आये भक्तों महा कुम्भ पर्व के बारे में जानान। स्कंद उव्वाज स्रुनु नारद वक्ष्यामी लोकानम मुक्तिकारणम सक्रुच्नानम तुईर मर्त्यर गंगाद्वारे शुभाव है नतेशाम पुनरावृत्ति ही कल्पकोटी सतेई रपी स्कंद जी नारद जी से कहते हैं ये नारद जी मैं तुम्हें मनुष्यों की मुक्तिका एक उपाय बताता हूं जो लोग एक बार भी श्री हरिद्वार में गंगास्नान करते हैं वे फिर संसार में जन्मन ही लेते हैं चाहे करुडु कल्प बीच जाए हे मुने साड़े तीन करोड तीर्थ हरिद्वार तीर्थ में निवास करते हैं जिसने हरिद्वार तीर्थ में स्नान किया उसने समस्त तीर्थों में स्नान किया पुन्यात्मा पुर्षों को ही श्री हरीद्वार के दर्शन होते हैं जब हरीद्वार में स्नान करने की इतनी महिमा है तो कुम्भ के अवसर पर स्नान की महिमा के विशय में तो कहिना ही क्या है जिस समय सूर्य मेश राशी पर और ब्रहस्पती कुम्भ राशी पर स्थित होते हैं उस समय गंगा द्वार अर्थात हरी द्वार में कुम्भ योग होता है कुम्भ के अवसर पर यहां स्नान दान आदी की महिमा अनन्त गुना बढ़ जाती है जो इस छेत्र में कुम्भ के समय स्नान करता है वह साक्षात ब्रहस्पती और दूसरे सूरे के समान तेजस्वी होता है जाए श्री हरी कलस अस्य मुखे विश्णुहूं कंठे रुद्रह शमा स्रितहा मूलेत्वस्यस्थितो ब्रह्म्हा मज्ये मात्रू गणहस्थिता कुक्षो तूशागरह शर्वे सप्तद्वीपावसुंधरा रुगवेदो थय जुर्वेदह शामवेदो य थर्वणहा अंगेश्च सहिताह सर्वे कलसं तूशमा स्रितहा कलश के मुख में विष्णु, कंठ में रुद्र, मूल भाग में ब्रह्मा मध्यभाग में मात्रगण, कुक्षी में समस्त समुद्र, पाहाड और प्रथवी रहते हैं और अंगों के सहितरिग वेद, य जुर्वेद, सामवेद, तथा अथरवेद भी रहते हैं महा कुम्भ पर्व एक परीचैर प्राचीन काल से ही हमारी महन भारतिय संस्कृती में तीर्थों के प्रती और उनमें होने वाले पर्व विशेश के प्रती बहुत आदर तथा श्रद्धा भक्ती का अस्तित्व विराजमान हैं भारतिय संस्कृती में किसी पुन्य पर्व, धार्मिक क्रत्य, संस्कार, अनुस्थान, तथा पवित्र समाहरों और उत्सव आदी के आयोजन मात्र, प्रदर्शन, आत्म संतुस्ती या मनोरंजन आदी की दुरस्टी से नहीं किये जाते हैं अपीतु प्रायहं ऐसे धार्मिक, एवं संस्कृतिक आयोजनों का मुख्य उदेश्य होता है, आत्म शुद्धी और आत्म कल्यान इसी प्रकार धार्मिक अनुस्थान या पर्वों के आयोजन में भी ना केवल परंपरा का अनुपालन अपीतु शास्त्रो नुमोदित प्राचीन भारतिय वैदिक संस्कृति की गरीमा से मंडित पद्धती के निर्वहन का सुप्रयास भी नीहित रहता है प्राचीन काल में तत्व वेता रिशियों दारार मोक्ष कामना तथा लोक कल्यान की शुब भावना से प्रेरित होकर गंगा आदी नदियों के तटों पर तथा प्रयाग हरीद्वार आदी पवित्र स्थलों पर ग्यान सत्र के आयोजन धर्मचर्चा तथा भगवत लीला श्रवन के प्रसंग एक तरफ जहां हमारी आध्यात्मिक परंपरा के घुतक हैं वहीं दूसरी और वर्तमान जगत के लिए प्रेर्णा दायक भी हैं रिशी महरिशी साधु संत और विद्वत जनों का समागम रांस्प्र की एहिक तथा पारलोकिक व्यवस्था पर विचार विमर्ष का ही तू था इससे समाज को नवीन चेतना प्राप्त होती थी और देश काल एवं वाता वरण पर धार्मिक महत्ता का वर्चस्व भी स्थापित होता था इस प्रकार इस प्राणाली से भारतिय समाज के विगटन को रोका जाता था साथ ही साथ यह सद्विचारों के प्रसार एवं संगठन की एक स्वस्थ विवस्था थी इसके द्वारा आत्मियता एवं धार्मिक सुहार्द का वाता वरण तयार करने तथा सामाजिक समनवय एवं अखंड राष्ट्र की परिकलपना को भली भाती साकार करने में साहेता मिलती थी कुम्भ पर्व की संबंध में वेदों में अनेक महत्वपून मंत्र मिलते हैं जिन से सिद्ध होता है कि कुम्भ पर्व अत्यंत प्राचीन और वाइदिक धर्म से ओत प्रौत हैं कुम्भ पर्व में जाने वाला मनुष्य स्वयमदान हुम आदी सत कर्मों के फल स्वारूप अपने पापों को वैसे ही नस्द करता है जैसे कुठार वन को काट देता है जिस प्रकार गंगा नदी अपने तटों को काटती हुई प्रवाहित होती है उसी प्रकार कुम्भ पर्व मनुष्य के पूर्व संचित कर्मों से प्राप्त हुए शारिरिक पापों को नस्द करता है और नूतन घडे की तरह बादल को नस्द भ्रस्ट कर संसार में सूब्रस्टी प्रदान करता है हे कुम्भ पर्व तुम यग्य वेदी में यग्य आयुदों से घ्रत द्वारा त्रप्त होने के कारण कस्तान उभव मत करो कुम्भ पर्व सत्व कर्म के द्वारा मनुश्य को इह लोक में शारिरिक सुख देने वाला और जन्मांतरों में उत्क्रस्ट सुखों को देने वाला है हे संतगन उन कुम्भ बाराः वर्ष के बाद आया करता है जिसे हम अनेक बार प्रयाग आदी तीर्थों में देखा करते हैं कुम्भ उस समय को कहते हैं जो महान आकाश में ग्रह राशी आदी के योग से होता है और कहा भी है ब्रह्मा कहते हैं हे मनुश्यों मैं तुम्हें एहिक तथा आमुश्मिक सुखों को देने वाले चार कुम्भ परवों का निर्मान कर चार स्थानों हरीद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक में प्रदान करता हूं अम्रत कुम्भ की अवधार्ना वर्तमान समय में भी वसुधा के और छोड तक किसी ना किसी रूप में अखिल कोटी ब्रह्मान नायक उस पर्मप्रभु की व्यापक शाशन शक्ती धर्म रूप से निर्बाध द्रस्टी गोचर हो रही है वर्णाश्रमियों की सुद्रडता का ही भल है कि पर्मपिता परमेश्वर भी सदेव धरातल पर अवतीरण होकर सज्जन साधू रक्षा एवं दुस्टों का संगार कर प्रत्वी का भार हलका करने में अग्रसर होते हैं यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानेर भवति भारत अप्युथानम धर्मस्य तदात्मानम स्रजामय है परित्राणाय साधूना विनाशाय चदुस्क्रता धर्मसंस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे नाना प्रकार के परवों का स्रजन भी धार्मिक विज्ञानों द्वारा ही हुआ था सबके मूल में कोई ना कोई अलाकिक विशेष्टा विद्यमान रहती है जिसे विचारशील ही समझ पाते हैं इन ही महापरवों में कुम्भ परव भी है जो की भारत के हरीद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चार स्थानों में मनाया जाता है वैसे कुम्भ शब्द का अर्थ साधारन तह घड़ा ही है किन्तु इसके पीछे जन समुदाय में पत्रता के निर्मान की रचनात्मक शुभ भावना मंगल कामना एवं जन मानस के उद्धार की प्रेणा नीहित है यथार्ततह कुम्भ शब्द समग्र स्रस्टी के कल्यान कारी अर्थ को अपने आप में समेटे हुए है प्रथवी को कल्यान की आगामी सूचना देने के लिए या शुम्भ भविश्य के संकेत के लिए हरीद्वार प्रयाग आदि पुन्य स्थान विशेश के उद्देश्य से निर्मल महकाश में ब्रहस्पती आदी ग्रहराशी उपस्थित हो जिसमें उसे कुम्भ कहते हैं इसके अतिरिक्त अन्यानय जन कल्यान कारी भावों को भी कुम्भ शब्द के शब्दार्थ में देखा जा सकता है पुराणों में कुम्भ पर्व की स्थापना बारह की संख्या में की गई है जिन में से चार मृत्यू लोक के लिए और आठ देव लोकों के लिए है। भू मंडल के मनुश्य मात्र के पाप को दूर करना ही कुम्भ की उत्पत्ती का हीतु है। यह पर्व प्रतेक बारहवे वर्ष, हरिद्वार, प्रयाग, उज्जैन और नासिक इन चारों स्थानों में होता रहता है। इन पर्वों में भारत के सभी प्रांतों से समस्त संप्रादाय वादी, स्नान, ध्यान, पूजा पाठ आदी करने के लिए आते हैं। शार समुद्र से प्रयवेश्टित भारत भूमी स्वाभवतह मलीनता के कलंक पंक से युक्त है। यह पुन्य प्रक्षालित भूमी है। भोगोलिक द्रस्टी से इसके चार पवित्र स्थानों में उस अम्रत कुम्भ की प्रतिष्ठा होई थी जो उस समुद्र मन्थन से उद्भूत हुआ था। कालिक द्रस्टी से ऐसे ग्रह योग जो खगोल में लुक्त सुक्त अम्रतत्व को प्रतक्ष और प्रबुद्ध कर देते हैं। चारो स्थानों में बारह बारह वर्ष पर अर्थात द्वादश वर्षात्मक काल योग से प्रकट होते हैं। तब गंगा, हरिद्वार, त्रिवेणी जी, प्रयाग, शिफ्रा, उज्जैन और गुदावरी, नासिक ये पतित पावनी नदियां अपनी जलधारा में अम्रतत्व को प्रवाहित करती हैं। अर्थात देश काल एवं वस्तु तीनों अम्रत के प्रादुर्भाव के योग्य हो जाते हैं। फलस्वारूप अम्रत घट या कुम्भ का अवतरण होता है। काल चक्र ना केवल जीवन के क्रिया कलाब का मूला धार है। अपीतू समस्त यग्य कर्म अनुस्थान एवं संस्कार आदी भी काल चक्र पर अधारित है। काल चक्र में सूर्य चंद्रमा एवं देव गुरु ग्रहस्पती का महत्वपून स्थान है। इन तीनों का योग ही कुम्भ पर्व का प्रमुख आधार है। जब ब्रहस्पती मेश राशी पर तथा चंद्रमा सूर्य मकर राशी पर स्थित हों तब प्रयाग में अमावस्य तिथी को अती दुरलभ कुम्भ होता है। इस स्थती में सभी ग्रह, मित्रता, पून और स्रेष्ठ होते हैं। हमारे जीवन में जब मित्र और स्रेष्ठ जनों का मिलन होता है, तब ही स्रेष्ठ एवं शुभ विचारों का उदाय होता है। और हमारे जीवन में यह योग ही सुखदायक होता है। कुम्भ के अवसर पर भारतिय संस्कृति और धर्म से अनुप्रानित सभी संप्रदायों के धर्मानुयाई एकत्रत होकर, अपने समाज धर्म एवं राश्ट्र की एकता, अखंडता, अक्षुनता के लिए विचार विमर्ष करते हैं। स्नान दान तरपन तथा यग्य का पवित्र वातावरण देवताओं को भी आक्रस्ट किये बिना नहीं रहता। ऐसी मान्यता है कि इस महापर्व पर सभी देवगण तथा अन्य पित्र यक्ष गंधर्व आदी प्रत्वी पर उपस्थित होकर, ना केवल मनुष्य मात्र, अपीतु, जीव मात्र को अपनी पावन उपस्थती से पवित्र करते रहते हैं। अम्रत कुम्भ का स्वारूप एवं प्राथना मंत्र, कलश के मुख में विष्णू, कंठ में रुद्र, मूल भाग में ब्हम्मा, मद्य भाग में मत्रगण, कुक्षी में समस्त समुद्र, पाहाड और प्रत्वी रहते हैं। और अंगों के सहित रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद, तथा अथरववेद भी रहते हैं। हे कुम्भ देवदानव के विवाद रूप में समुद्र के मथे जाने पर तुम्हारी उत्पत्ती हुई। जिसे साक्षात भगवान विश्नु ने धारन किया। उस तुम्हारे जल में समस्त तीर्थ, समस्त दीवता, समस्त प्राणी, प्राण आदी स्थित रहते हैं। तुम साक्षात शिव, विश्नु और ब्रह्मा हो। आदित्य, वसू, रुद्र, सपैत्रक, विश्वेदेव, आदी समस्त कार्यों के हल प्राण, देवता तुम्हारे में सर्वदा स्थित रहते हैं। कुम्भ उत्पत्ती की अमर कथा। एक समय की बात है, देत्यों और दान्वों ने बड़ी भारी सैना लेकर देवताओं पर चड़ाई की। उस समय युद्ध में देत्यों के सामने देवता परास्त हो गए। तब इंद्र आदी संपून देवता अग्मी को आगे करके ब्रह्मा जी की शरण में गए। वहाँ उन्होंने अपना सारा हाल ठीक ठीक कह सुनाया है। ब्रह्मा जी ने कहा, तुम लोग मेरे साथ भगवान की शरण में चलो। यह कहकर वे संपून देवताओं को साथ ले, शीर सागर के उत्तर तट पर गए। और भगवान वासुदेव को संबोधित करके बोले। हे प्रभु विष्णु शिग्र उठिये और इन देवताओं का कल्यान कीजिए। आपकी साहिता ना मिलने से दानव इन्हें बारंबार प्रास्त करते हैं। उनके ऐसा कहने पर कमल के समान नित्रवाले भगवान अंतर्यामी पुरुशोतम ने देवताओं के शरीर की अवस्था देख कर कहा। देवगण मैं तुम्हारे तेज की व्रधी करूँगा। मैं जो उपाय बतलाता हूँ उसे तुम लोग करो। दैत्यों के साथ मिलकर सब प्रकार की अशधियां ले आओ और उन्हें शीर सागर में डाल दो। फिर मंद्रांचल को मथानी और वासु की नाग को नैती बनाकर समुद्र का मंथन करते हुए उससे अमरत निकालो। इस कार्य में मैं तुम लोगों की सहता करूँगा। समुद्र का मन्थन करने पर जो अम्रत निकलेगा उसका पान करने से तुम लोग वल्वान और अमर हो जाओगे। और दानगों ने प्रत्वी के उत्तरभाग में हिमाले के समीप शीरोद सिंधू में मन्थन किया। जिसमें मंद्रांचल मंथन डंड था। वासु की नेती थे कच्छ परूप धारी भगवान मंद्रांचल के प्रस्थ भाग थे। और भगवान विष्णु उक्त मन्थन दंड को पकड़े हुए थे। तदंतर उस शीर सागर से चोदह रत्न लक्ष्मी, कौस्तुभ, पारिजात, सुरा, धन्वंतरी, चंद्रमा, गरल, उश्पक, ऐरावत, पांच जन्य शंख, रंभा, कामधिनु, उच्च श्रेवा और अमरत कुम्भ निकले। उन्ही रत्नों में से अमरत कुम्भ के निकलते ही देवताओं के इशारे से इंद्र पुत्र जयन्त अमरत कलश को लेकर आकाश में उड़ गया है। उसके बाद दैत्य गुरु शुक्राचारे के आदेशा अनुसार दैत्यों ने अमरत को वापस लेने के लिए जयंत का पीछा किया और घोर परिश्रम के बाद उन्होंने बीच रास्ते में ही जयंत को पकड़ा तत्पश्चात अम्रत कलश पर अधिकार जमाने के लिए देव दानगों में बारह दिन तक अविराम युद्ध होता रहा परस पर इस मार काट के समय में प्रतवी के चार स्थानों प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक पर कलश गिरा था उस समय चंद्रमाने घट से प्रसवन होने से, सूर्य ने घट भूटने से, गुरू ने देत्यों के अपहरण से, एवं शनी ने दिविंद्र के भाई से घट की रक्षा की कलह शांत करने के लिए भगवान ने मोहिनी रूप धारण कर यथा अधिकार सब को अमरत बाट कर पिला दिया इस प्रकार देव दानव युद्ध का अंत हो गया अमरत प्राप्ती के लिए देव दानवों में परस पर बारह दिन पर्यंत निरंतर युद्ध हुआ था देवताओं के बारह दिन मनुश्यों के बारह वर्ष के तुल्य होते हैं अत एव कुम्भ भी बारह होते हैं उन में से चार कुम्भ प्रत्वी पर होते हैं और अविसिस्ट आठ कुम्भ देवलोक में होते हैं, जिन्हें देवगण ही प्राप्त कर सकते हैं, मनुश्यों की वहां पहुच नहीं हैं, जिस समय में चंद्राधीकों ने कलश की रक्षा की थी, उस समय की वर्तमान राशियों पर रक्षा करने वाले चंद्र सूर्यादिक ग्रह जब आते हैं, उस समय कुम्भ का योग होता है, अर्थात जिस वर्ष जिस राशी पर सूर्य, चंद्रमा और ब्रहस्पती का संयोग होता है, उसी वर्ष उसी राशी के योग में जहां जहां अम्रत कुम्भ सुधा विंदू गिरा था वहां वहां कुम्भ पर्व होता है। कुम्भ पर्व का उदेश्य एवं अध्यात्मिक रहस्य है। हरीद्वार, प्रयाग, उज्जैन और नासिक इन चार कुम्भ पर्व के निर्नित स्थानों में कुम्भ योग के समय, ततसत संप्रदाय, सम्मानित साधु महत्माओं के समवाय द्वारा, संसार के सर्वविधित कस्टों के निवर्ते अर्ध, देश, समाज, रास्ट्र और धर्म आदी समस्त, विश्व के कल्यान संपाद नार्थ, निश्काम भावना पुरसपर, वेदादी, शास्त्र अनुकूल, अमुल्य दिव्य उब्देशों से जगत कल्यान करना ही कुम्भ पर्व का महन उद्देश्य है। कुम्भ पर्व के अध्यात्मिक रहस्य के विशय में विचार करने पर ग्यात होता है कि जो ग्रहस्त मनुष्य पंचागनी विद्या को जानते हैं तथा जो वानप्रस्थी सन्यासी या नैस्थिक ब्रह्मचारी गण संसारिक विशय वासनाओं से विरक्त होकर, शद्धा पूरवक तप तथा सत्य पालन आदी का आचरन करते हैं, वे उत्तरायन मार्ग से अर्थात अर्ची मार्ग से सूर्य लोक होते हुए ब्रह्म लोक जाते हैं। वहां अनेक कल्प तक निवास कर पुनह जिस मार्ग से वे गए थे, उसी मार्ग से लोट कर इंद्रादी लोकों में ही रहते हैं। और वे भुलोक में नहीं आते हैं। इंद्रादी लोकों में रहते हुए स्वभग्य वश गुरु उपदेश द्वारा ज्यान प्राप्ती हो जाने के कारण मोक्ष की प्राप्ती हो जाती है। जिससे वे इस संसार में नहीं आते हैं। प्रतियुत गहम में ही लीन हो जाते हैं और जो साधारन ग्रहस्त जन ग्राम में ही रहते हुए इस्ट अग्नी हुत्र आदी वैदिक कर्म तथा पूर्त वापी कूप तड़ाग आदी प्रतिस्ठा तथा दान यग्यादी का आचर करते हैं वे दक्षिनायन मार्ग से अर्थात धूम मार्ग से चंद्रलोक जाते हैं वहां वे पुन्यशय पर्यंत निवास कर फिर बादल आदी बनकर इस प्रत्वी पर ओशध त्रण तथा वनस्पती रूप में व्रस्टी द्वारा पैदा होते हैं जो मनुष्य पंचागनी विद्या आदी से तथा अगनी हुत्र वापी कूप तड़ाग आदी प्रतिस्था दान यग्य आदी से भी वंचित रहते हैं वे कीट पतंग आदी की योनियों में जाते हैं और बार बार जन्म मरण जन्य कलेश को भूगते हैं इस प्रकार मरने के बाद मनुष्यों की उत्तम मध्यम तथा अधम ये तीन गतियां उपनिशदों में वर्णित हैं जो मनुष्य मरण से पहले ही गुरुपदेश द्वारा तत्व ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं उनकी मरने के समय प्राणों के साथ आत्मा पूर्वोक्त मारगों में से किसी भी मारग का अनुसरण नहीं करती अपीतु हृदाय में ही ब्रह्म में लीन हो जाती है यह सर्वोत्म गति ज्ञानियों के लिए उपनिशदों में बतलाई गई है वस्तुतह ऊनकुम्भ तथा अर्ध कुम्भ पर्व मनाने का रहस्य यह है कि हम लोग इस पर्व पर दूर दूर से अनेक स्थानों से हरीद्वार प्रयाग आधी पवित्र तीर्थों में जाकर गंगा स्नान से पवित्र होकर स्रेष्ठ विदवानों के उप देश दोरा ज् तथा तप सत्य दान यग्य आधी शुभ कर्मों का यथा अधिकार यथा रूची आचरण करें जिससे बृत्यू के बाद हमें सर्वोत्तम उत्तम या मध्यम गती प्राप्त हो और अधम गती कदापी ना मिले कुम्भ पर्व के आध्य प्रवरतक भगवान शंक्राचारे जिस कुम्भ पर्व का उलेख वेदों और पुराणों में मिलता है उसकी प्राचीनता के संबंध में तो किसी को संदह होने का अवसर ही नहीं है किन्तु यह बात अवश्य विचार्णिय है कि कुम्भ मेले का धार्मिक रूप में प्रसार करने का श्री गणेश किसने किया इस विशाय में बहुत अन्वेशन करने पर सिद्ध होता है कि कुम्भ मेले को प्रवर्तित करने वाले भगवान शंकराचार्य है ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने कुम्भ पर्व के प्रचार की व्यवस्था केवल धार्मिक संस्कृती को सुद्रड करने के लिए किया था उन्ही के आदर्शा अनुसार आज भी कुम्भ पर्व के चारों सुप्रसद्ध तीर्थों में सभी संफ्रदायों के साधु महत्मा गण देश काल परिस्थिती के अनुरूप लोक कल्यान की द्रस्टी से धर्म का प्रचार करते हैं जिससे समस्त मानव समाज का कल्यान होता है भगवान शंक्राचार्य जी के कुम्भ प्रवरतक होने के कारण ही आज भी कुम्भ पर्व का मेला मुख्यतह साधुओं का ही माना जाता है वस्तुतह साधु मंडली ही कुम्भ का जीवन है भगवान शंक्राचार्य ने जिस महन उद्देश्य की पूर्ती के लिए कुम्भ पर्व को प्रवरतित किया था आज उसमें जो आवश्यक्ता से अधिक कमी आ गई है वह किसी से छिपी नहीं है आज प्रतेक ग्रहस्त एवं साधु महत्माओं को चाहिए कि पुनह भगवान शंक्राचार्य जी के सदुदेश्य की पूर्ती में मनसा वाचा प्रवरत होकर अपना और देश का कल्यान कर कुम्भ पर्व के महत्व को सुरक्षित रखें पूर्ण कुम्भ और अर्ध कुम्भ हिंदू समाज में प्राचीन काल से ही कुम्भ पर्व मनाने की प्रधा चली आ रही है हरीद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चारों स्थानों में क्रमशह बारह बारह वर्ष पर पूर्ण कुम्भ का मेला लगता है जबकी हरीद्वार तथा प्रयाग में अर्ध कुम्भ पर्व भी मनाया जाता है किन्तु यह अर्ध कुम्भ पर्व उज्जैन और नासिक में नहीं होता अर्धकुम्भ पर्व के प्रारंभ होने के संबंध में कुछ लोगों का विचार है कि मुगल सामराज्य में हिंदु धर्म पर जब अधिक कुठारा घात होने लगा उस समय चारों दिशाओं के शंक्राचारों ने हिंदु धर्म की रक्षा के लिए हरिद्वार एवं प्रयाग में साधु महात्माओं एवं बड़े बड़े विद्वानों को बुला कर विचार विमर्ष किया था तब ही से हरिद्वार और प्रयाग में अर्ध कुम्भ मेला होने लगा शास्त्रों में जहां कुम्भ पर्व की चर्चा प्राप्त है वहां पून कुम्भ का ही उलेख मिलता है हे संतगण उन कुम्भ बारह वर्ष के बाद आता है जिसे हम अनेक बार हरिद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चार तीर्थ स्थानों में देखा करते हैं कुम्भ उस काल विशेश को कहते हैं जो महान आकाश में ग्रह राशी आदी के योग से होता है हरिद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चारों स्थानों में रतेक बारहवी वर्ष में कुम्भ पढ़ता है किन्तु इन चारों स्थानों के कुम्भ पर्व का क्रम इस प्रकार निर्धारित है मेश या व्रष के ब्रहस्पती में जब सूर्य चंद्रमा दोनों मकर राशी पर आते हैं तब प्रयाग में कुम्भ पर्व होता है इसके पश्चात वर्षों का अंतराल जो भी हो जब ब्रहस्पती सिंग में होते हैं और सूर्य मेश राशी पर रहता है तो उज्जैन में कुम्भ लगता है उसी बाहरस्पत्य वर्ष में जब सूर्य सिंग पर रहता है तो नासिक में कुम्भ लगता है तत्पष्चात लगभग छह बारह स्पत्य वर्षों के अंतराल पर जब ब्रहस्पती कुम्भराशी पर रहता है और सूर्य मेश राशी पर तब हरी द्वार में कुम्भ होता है इनके मध्य में छह छह वर्ष के अंतर से केवल हरी द्वार और प्रयाग में अर्धकुम्भ होता है यथार्ततह पूर्वा चार्यों द्वारा स्थापित अर्धकुम्भ पर्व का महतम्य अपार है क्योंकि अर्धकुम्भ पर्व का उद्देश पूर्ण कुम्भ की तरह विशेश पवित्र और लोकोपकारक है लोकोपकारक पर्वों से धर्म के प्रचार के साथ साथ देश और समाज का महान कल्यान सुनिश्चित है कुम्भ पर्व के स्नान दिन कुम्भ का पर्व हरिद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चार तीर्थ स्थानों में मनाया जाता है ये चारों ही एक से बढ़कर एक परम पवित्र तीर्थ हैं इन चारों तीर्थों में प्रतेक बारह वर्ष के बाद कुम्भ पर्व होता है गंगाद्वार अर्थात हरीद्वार, प्रियाग धारानगरी अर्थात उज्जैन और गोदावरी अर्थात नासिक में शंकर आदी देवगण ने कुम्भ योग कहा है कुम्भ भगवान का मंदिर है इसकी जहांकी उक्त चारों स्थानों में प्रतेक बारहवे वर्ष में होती है हरीद्वार आदी चारों स्थानों के कुम्भ पर्व का अलग-अलग समय तथा महत्व आदी विशयों का संक्षिप्त विवेचन इस प्रकार प्रस्तुत है प्रधम हरीद्वार जिस समय ब्रहस्पती कुम्भ राशी पर स्थित हों और सूर्य मेश राशी पर रहें उस समय गंगा द्वार अर्थात हरीद्वार में कुम्भ योग होता है यहा कुम्भ का प्रठम स्नान शिवरात्री से प्रारंभ होता है द्वित्य स्नान चैत्र की अमावस्या को होता है तृतिय स्नान प्रधान स्नान चैत्र के अंत में अथवा वैशाख के प्रथम दिन में अर्थात जिस दिन ब्रहस्पती कुम्भ राशी पर और सूर्य मेश राशी पर हो उस दिन कुम्भ स्नान होता है द्वितिय प्रयाग जिस समय ब्रहस्पती मेश राशी पर स्थित हो तथा चंद्रमा और सूर्य मकर राशी पर हो तो उस समय तीर्थ राज प्रयाग में कुम्भ योग होता है प्रयाग में कुम्भ के तीन स्नान होते हैं यहां कुम्भ का प्रथम स्नान मकर सकरान्ती अर्थात मेश राशी पर ब्रहस्पती का संयोग होने से प्रारंभ होता है द्वितिय स्नान प्रधान स्नान माघ क्रश्ना मौनी अमवस्या को होता है तृतिय स्नान माघ शुकला वसंत पंचमी को होता है तृतिय उज्जैन अर्थात अवंतिका जिस समय सूर्य मेश राशी पर हों और ब्रहस्पती सिंग राशी पर हों तो उस समय उज्जैन में कुम्भ योग होता है चतुर्थ कुम्भ सिहस्थ कुम्भ नासिक त्रयम्बकेश्वर जिस समय सूर्य तथा ब्रहस्पती सिंग राशी पर हों तो उस समय नासिक में मुक्ति प्रद कुम्भ होता है गुदावरी के रमया तट परस्थित नासिक में कुम्भ मेला लगता है इसके लिए सिंग राशी का ब्रहस्पती एवं सिंग राशी का सूर्य आवश्यक है इस पर्व का स्नान भाद्र पद में अमावस्या तिथी को होता है देव गुरू ब्रहस्पती जब तक विश्व आत्मा भगवान सूर्य नारायन के साथ सिंग राशी में रहते हैं तब तक का समय सिहस्थ कहलाता है इस सिहस्थ काल में श्री नासिक तीर्थ की यात्रा पवित्र गुदावरी नदी में स्नान एवं त्रयंबकेश्वर जोतिर लेंके दर्शन लाभ का बड़ा महतमय है यहीं पंचवटी में भगवान श्री राम ने वनवास का दीर्गकाल व्यातीत किया था कुम्भ पर्व का महतमय है हिंदू धर्म शास्त्र कुम्भ पर्व की महिमा से भरे पड़े हैं सकंद पुरान का वचन है कि जो मनुष्य कुम्भ योग में स्नान करता है वह अम्रतत्व अर्थात मुक्ती की प्राप्ती करता है जिस प्रकार दरित्र मनुष्य संपत्ती शाली को नम्रता से अभिवादन करता है उसी प्रकार कुम्भ पर्व में स्नान करने वाले मनुष्य को देवगण नमशकार करते हैं संक्षेप में हरिद्वार, प्रयाग, उज्जैन तथा नासिक में कुम्भ स्नान का महत्व इस प्रकार है प्रधम हरिद्वार स्नान की महिमा, कुम्भ राशी में ब्रहस्पती हो, तथा मेश राशी पर सूर्य हो, तो हरिद्वार के कुम्भ में स्नान करने से मनुष्य पुनर जनम से रहित हो जाता है द्वित्तिय प्रियाग स्नान की महिमा कार्तिक महीने में एक हजार बार गंगा में स्नान करने से माघ में सौ बार गंगा में स्नान करने से और वैशाख में करोड बार नरमदा नदी में स्नान करने से जो भल प्राप्त होता है वह प्रयाग में कुम्भ परव पर केवल एक ही बार स्नान करने से प्राप्त हो जाता है श्री विश्टु पुराण में कहा गया है कि हजार अश्वमेध यग्य करने से सो वाजपए यग्य करने से और लाख बार प्रतवी की प्रदक्षणा करने से जो फल प्राप्त होता है वह फल केवल प्रयाग के कुम्भ के स्नान से प्राप्त हो जाता है तुरतिय उज्जैन स्नान की महिमा, कुश स्थली महाचित्रम, योगी नाम स्थान दुर्लभम, माधवे ध्वले, पक्षे सिंगे, जीवे अजे रवो, तुला राशो निशाना थे, पूर्णायाम, पूर्णी माति थो, व्यती पाते, तु संजाते, चंद्रवासर संयुते, उज्जी अनायाम, महा योगे स्नाने, मुक्ष्मवा पनुया, अन्यत्र भी आया है, धारायाम चैतदा कुम्भो, जायते खलू मुक्ति दह। चतोर्थ, नासिक स्नान की महीमा, जिस समय ब्रहस्पती सिंग राशी पर हो, उस समय गुदावरी में केवल एक बार स्नान करने से, मनुष्य साथ हजार वर्षों तक गंगा स्नान करने के सुदर्श पुन्य प्राप्त करता है, जिस समय ब्रहस्पती सिंग राशी पर स्थित हो, उस समय गुदावरी में केवल स्नान मत्र से ही मनुष्य अश्व मेधय यग्य करने का, तथा एक लक्ष गौदान करने का पुन्य प्राप्त करता है, ब्रह्मान पुराण में कहा गया है, कुम्भ स्नान की विधी एवं दान का महत्व, प्रातह काल उठकर सर्व प्रथम देव स्मन करना चाहिए, उसके पश्चात शौच आदी क्रियाओं से निवरत होकर, कुम्भ पर्व महत्व सूचक श्लोकों का स्मन करें, तदंतर यथा समय कुम्भ स्नानार्थ गंगा आदी पवित्र नदी में जाकर, अपने दोनों हातों द्वारा कुम्भ मुद्रा, अर्थात कलश मुद्रा दिखला कर, उसमें अम्रत की भावना कर, निम्न लिखित श्लोकों को पड़ता हुआ स्नान करें, स्नान करने के बाद संध्या तरपन आदी से निवरत होकर, गणपती पूजन पूर्वक कुम्भ कलश स्थापन करें, तद अंतर श्रद्धा भक्ती से कुम्भ का शोडशो प्चार पूर्वक पूजन करें, तद पश्चात एक, चार, ग्यारह, एक्कीस अधवा यथा शक्ती सुवन, रजत, ताम्र या पीतल के कलशों में ग्रत भर कर, सुपात्र योग्य विद्वानों को ग्रत कुम्भ दान करें, कुम्भ पर्व के समय यथा विधी, ग्रत पूर्ण कुम्भ, अर्थात कलश का पूजन कर, उसे वस्त्रलंकार, आभुशन तथा सुवन खंड सहित सदाचारी विद्वान को देने से सैंकडों गौदान करने का फल प्राप्त होता है तथा मनुश्य के पित्रों की आत्मा संतुष्ट होती है इसी प्रकार प्रतेक कुम्भ पर्व के तीर्थ स्थानों में अनेक विद्ध अन द्रव्य आदी के दान करने से करोडों तीर्थों में जाने का तथा सैंकडों अश्वमेध यग्य करने का फल प्राप्त होता है हरीद्वार महतमय साथ पुरियों में से माया पुरी हरीद्वार के विस्तार के भीतर आ जाती है यहां प्रतेक बारहवे वर्ष कुम्भ का मेला लगता है उसके छटे वर्ष अर्ध कुम्भ पढ़ता है इस से तीर्थ के कई नाम है हरद्वार, हरीद्वार, गंगाद्वार, कुशावरत, मायापुरी, हरीद्वार, कनखल, ज्वालापुर और भीमगोडा इन पांचों पुरियों को मिला कर हरीद्वार कहा जाता है राजा भगीरत के पीछे चलने वाली अलक नंदा गंगा सहिस्त्रों परवतों को विदिन करती हुई जहां भूमी पर उत्री है जहां पूर्व काल में दक्ष प्रजापती ने यगेश्वर भगवान विष्णु का यजन किया है वह पुर्ण्य दायक छेत्र हरीद्वार ही गंगा द्वार है जो मनुश्यों के समस्त पातकों का नाश करने वाला है प्रजापती दक्ष के यग्य में इंद्र आदी सब देवता बुलाए गए थे और वे सब अपने अपने गणों के साथ यग्य में भाग लेने की इच्छा से वहां आये थे उसमें देवरिशी शिश्य प्रशिश्यों सहित शुध अंतह करण वाले ब्रह्मरिशी तथा राजरिशी भी पधारे थे पिनात पानी ढगवान शंकर को छोड़ कर अन्य सभी देवताओं को निमंत्रत किया गया था वे सभी देवता विमानों पर बैठ कर अपनी प्रिये पत्नियों के साथ दक्षप्रजापती के यग्योत्सव में जा रहे थे और प्रसंता पूर्वक आपस में उस उत्सव का वर्णन भी करते थे कैलास पर रहने वाली देवी सती ने उनकी बाते सुनी देवताओं की बाते सुनकर वे पिता का यग्योत्सव देखने के लिए उत्सुक हुई उस समय सती जी ने भगवान महादेव जी से उस उत्सव में चलने की प्राथना की उनकी बात सुनकर भगवान शिव ने कहा देवी वहां जाना कल्यान कर नहीं होगा किन्तु मा सती जी ने अपने पिता का यग्योत्सव देखने के लिए चल दी मा सती देवी वहां पहुच दो गई किन्तु किसी ने उनका स्वागत सत्कार नहीं किया तब मा सती ने वहां अपने प्राण त्याग दिये अतह वह स्थान एक उत्तम छेत्र बन गया है जो उस सीर्थ में इस्नान करके देवताओं तथा पित्तरों का तरपन करते हैं वे देवी के अत्यंत प्रिया होते हैं वे भोग और मुक्ष के प्रधान अधिकारी हो जाते हैं तदंतर देवरिशी नारद से अपनी प्रिया सती जी के प्राण त्याग का समाचार सुन कर भगवान शंकर ने वीर भद्र को उत्पन किया वीर भद्र ने संपून प्रमत गणों के साथ जांकर उस यग्या का नाश कर दिया फिर भगवान ब्रह्मा जी की प्राथना से तुरंत प्रसन होकर भगवान शंकर ने उस विक्रत यग्या को पुनह संपन किया तब से वह अनुपम तीर्थ संपून पात्कों का नाश करने वाला हुआ उस तीर्थ में विधी पूर्वक स्नान करके मनुश्य जिस जिस कामना का चिंतन करता है उसे अवश्य प्राप्त कर लेता है जहां दक्षत अथा देवताओं ने यग्यों के स्वामी साक्षात अविनाशी भगवान विश्नु का स्तवन किया था वह स्थान हरी तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है जो मनुश्य उस हरी पदतीर्थ अर्थात हरी की पैड़ी में विधी पूर्वक स्नान करता है वह भगवान विश्नु का प्रिय और भोगत अथा मुक्ष का प्रधान अधिकारी होता है उससे पूर्व दिशा में त्रिगंग नाम से विख्यात छेत्र है जहां सब लोग त्रीपथगा गंगा का साक्षात दर्शन करते हैं वहां स्नान करके देवताओं, रिशियों, पित्रों और मनुश्यों का श्रगधा पूर्वक तरपन करने वाले पूरुष स्वर्ग लोक में देवता की भाती आनन्दित होते हैं वहां से दक्षन दिशा में कंखल तीर्थ है जहां पर दिन रात उपवास और स्नान करके मनुश्य सब पापों से मुक्त हो जाता है जो वहां वेदों में पारंगत विद्वान ब्रह्मन को गौदान देता है वह कभी वैतर्णी नदी और यम्राज को नहीं देखता वहां किये गए जप, होम, तप और दान अक्षय होते हैं वहां से पश्चिम दिशा में कोटी तीर्थ है जहां भगवान कोटीश्वर का दर्शन करने से कोटी गुणा पुन्य प्राप्त होता है और एक रात वहां मिवास करने से पुन्डरीक यद्य का फल मिलता है इसी प्रकार वहां से उत्तर दिशा में सप्त गंग अर्थात सप्त सरोवर नाम से विख्यात उत्तम तीर्थ है वह संपून पात्कों का नाश करने वाला है वहां सप्त रिशियों के पवित्र आश्रम है उन सब में प्रथक प्रथक स्नान और देवताओं एवं पित्रों का तरपन करके मनुश्य रिशी लोग को प्राप्त होता है राजा भगीरत जब देव नदी गंगा को ले आए उस समय उन सप्त रिशियों की प्रसंता के लिए वे साथ धाराओं में विभक्त हो गई तब से प्रथवी पर वह सप्त गंग नामक तीर्थ विख्यात हो गया वहां से परम उत्तम कपिलाहद नामक तीर्थ में जाकर जो स्रेश्ट ब्रहमन को धेनु दान करता है उसे सहिस्त्र गौदान का भल मिलता है तदंतर शंतनु के ललित नामक उत्तम तीर्थ में जाकर विधीवत स्नान और देवता आदी का तरपण करके मनुष्य उत्तम गती पाता है जहां राजा शंतनु ने मनुष्य रूप में आई हुई गंगा को प्राप्त किया और जहां गंगा ने प्रती वर्ष एक एक वसू को जन्म दे कर अपनी धारा में उनके शरीर को डलवा दिया था उन वसू का शरीर जहां गिरा वहां रक्ष पैदा हो गया जो मनुष्य वहां स्नान करता है वहें गंगा देवी के प्रसाद से कभी दुर्गती में नहीं पड़ता वहां से भीम स्थल अर्थात भीम गोडा में जाकर जो पुन्य आत्मा पुरुष स्नान करता है वह इस लोक में उत्तम भोग भोग कर शरीर का अंत होने पर स्वर्ग लोक में जाता है की बहुना इस तीर्थ का महत्तमय वन नातीत है पद्म पुराण और नारद आदी पुराण हरिद्वार की महिमा से भरे पड़े है पुराण का वचन है सकंद जी देवरिशी नारद जी से कहते है हे नारद मैं तुम्हें मनुष्यों की मुक्ती का एक उपाय बतलाता हूं जो लोग एक बार भी श्री हरिद्वार में गंगा स्नान करते हैं वे फिर सन्यास में जन्म नहीं लेते चाहे करोडों कल्प बीच जाएं हे मुने साड़े तीन करोड तीर्थ हरिद्वार तीर्थ में निवास करते हैं जिसने हरिद्वार तीर्थ में स्नान किया दक्षिन की और एक भलांग की दूरी पर कुशा व्रत नामक महातीर्थ है यहां स्नान दान जप होम वेदादी पाठ श्राध तथा तरपन आदी जो कुछ किया जाता है वह करोणों गुना अधिक होता है हरीदवार कुशा व्रत बिलवकेश नील परवत तथा कनखल तीर्थ में स्नान करने से मनुश्य को पुनर जन्म नहीं लेना पड़ता पुन्यात्मा पुर्षों को श्री हरीदवार के दर्शन होते हैं विशेश कर इस तीर्थ में स्नान दान आदी का महत्यमय मेश संक्रांती में होता है जो इस छेत्र में ब्रहस्पती के कुम्भ राशी और सूर्य के मेश राशी पर रहते समय स्नान करता है वह साक्षात ब्रहस्पती और दूसरे सूर्य के समान तेजस्वी होता है सोमवती अमावस्या में अथ्वा अन्यकिसी अमावस्या में एवं माघ वैशाख तथा कार्तिक मास में इस हरिद्वार तीर्थ का दर्शन तथा स्नान आदी का बड़ा महत्मय है जैस्थ के महीने में शुकल पक्ष की दश्मी अर्ठात दशहरा गंगा जन्म के दिन केवल स्नान करने से परमधाम की प्राप्ती होती है जो की योगियों को भी दुर्लब है हरिद्वार स्वर्ग के द्वार के समान है इसमें संशे नहीं है वहाँ जो एकाग्र होकर कोटी तीर्थ में स्नान करता है उसे पुंडरी की यग्या का भल मिलता है तथा वह अपने कुल का उद्धार कर देता है वहाँ एक रात निवास करने से सहिस्त्र गौदान का भल प्राप्त होता है सप्त गंगा त्रिगंगा और शक्रा व्रत में विधी पूर्वक देव रिशी पित्र तरपन करने वाला उन्य लोक में प्रतिस्थित होता है त्वदंतर कंखल में स्थान करके तीन रात उपवास करे ऐसा करने वाला अश्व मेधय यग्य का हल पाता है और स्वर्ग गामी होता है इतना ही नहीं जो मानव दूर रहे कर भी गंगा द्वार का स्मन करता है वह उसी प्रकार सद्गती पाता है जैसे अन्तकाल में श्री हरी को स्मन करने वाला पुरुष मनुष्य शुद्ध चित होकर हरी द्वार में जिस देवता का पूजन करता है वह देवता परम प्रसन होकर उसके मनुरतों को पून करता है जहां गंगा भूतल पर आई है वही तपस्या का स्थान है वही जब का स्थल है और वही होम का स्थान है जो मनुष्य नियम पूर्वक रहे कर तीनों समय स्नान करके वहां गंगा सहस्त्र नाम का पाथ करता है वह अक्षय संत्ती पाता है जो नियम पूर्वक भक्ती भाव से गंगा द्वार में पुरान सुनता है वह अविनाशी पत को प्राप्त होता है जो स्रेश्थ मानव हरिद्वार का महत्य में सुनता है अथवा भक्ती भाव से उसका पाठ करता है वह भी स्नान का फल पाता है पतीत पावन तीर्थ हरिद्वार की महिमा अपार है इसके विशय में पद्म पुरान का एक पुन्य मौय उपाध्यान है एक समय की बात है कुरु छेत्र में नगर से बाहर कालिंग नामक एक पापी चांडाल रहता था एक बार सूर्य क्रहन के समय आये हुए एक धनी वैशय के पीछे वह लग गया और कुरु छेत्र से उस वैशय के लोटने के समय इसी हरिद्वार में आधी रात के वक्त उस पापी ने वैशय के खेमे में चोरी करने की चेस्टा की और दो पहरेदारों को मार डाला इसी समय वैशय के एक सेवक ने दूर से बान मारा जिससे भागता हुआ वह पापी भी मर गया तदंतर चांडाल द्वारा मारे हुए वैशय के दोनों पहरेदार और वह चांडाल तीनों देवताओं के द्वारा लाए हुए विमान पर चढ़कर वैशय से बोले देखो इस तीर्थ का महत्म है यह हरीद्वार पापियों का भी कल्यान करने वाला है ऐसा कहकर वे स्वर्ग लोग को चले गए दूसरे दिन वैशय ने अपने दोनों पहरेदारों के शरीरों का दह संसकार करा कर उनकी हड़ियां हरीद्वार तीर्थ में डलवा दी इसके परिणाम स्वरूप वे दोनों भाग्यवान स्वर्ग से लोट कर भगवान विष्णू के परमधाम में चले गए तदंतर बुद्धीमान वैशय ने अपने घर जाकर सांसारिक कार्यों को धर्म पूर्वक करते हुए भगवान की भक्ती में मन लगाया और अंत में इसी वैकुंठ धाम की प्राप्ती कराने वाले तीर्थ में आकर मृत्यों को प्राप्त हुआ बोलिये हरी द्वार तीर्थ की जय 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 श्री हरी जय जय श्री हरी जय जय शिव शंकर जय जय शिव शंकर प्रयाग महतमय प्रयाग तीर्थ राज कहे जाते हैं समस्त तीर्थों के ये अधिपती हैं सातों पुरियां इनकी रानिया कही गई हैं गंगा यमुना की धारा ने पूरे प्रयाग के छित्र को तीन भागों में बांट दिया है ये तीनों भाग अगनी स्वारूप यग्यवेदी माने जाते हैं इन में गंगा यमुना के मध्य का भाग ग्रह पत्य अगनी गंगा पार का भाग अलर्क पुर अरेल दक्षिना अगनी माना जाता है इन भागों में पवित्र होकर एक एक रात्री निवास करने से इन अगनियों की उपासना का फल प्राप्त होता है प्रियाग में प्रती वर्ष माग मास में मेला लगता है इसे कल्पवास कहते हैं बहुत से श्रधालू यात्री प्रती वर्ष गंगा यमुना के मध्य में कल्पवास करते हैं कल्पवास कोई सौर मास की मकर संक्रांती से कुम्भ की संक्रांती तक मानते हैं और कोई चंद्र मास के अनुसार माग महीने भर को मानते हैं यहां प्रती बारहवे वर्ष कुम्भ होता है कुम्भ से छटे वर्ष अर्धकुम्भ पड़ता है इस अवसर पर भी माग भर प्रयाग में भारी मेला रहता है इतिहास कारों का कथन है कि पर्व के दिनों में सम्राट हर्षवरधन प्रयाग में आकर अपना सर्वस्वदान कर दिया करता था प्रयाग में गंगा यमुना के संगम स्नान करके प्राणी पापों से मुक्त होकर स्वर्गलोक का अधिकारी हो जाता है और इस छेत्र में देहे त्यागने वाले प्राणी की मुक्ती हो जाती है ऐसे वचन पुराणों में प्राप्त होते हैं प्रयाग के महतमय से सारा वाइदिक सहित्य भरा पड़ा है पद्म पुरान का वचन है जैसे ग्रहों में सूर्य तथा ताराओं में चंद्रमा है वैसे ही तीर्थों में प्रयाग सर्वोत्म है जो पुरुष यहां के अक्षय वट का दर्शन करता है उसके दर्शन मात्र से प अक्षय वट आदी वट कहलाता है और कलपांत में भी देखा जाता है इसके पत्ते पर भगवान विश्णु स्वयम शयन करते हैं अतह यह वट अव्याय समझा जाता है वहाँ भगवान माधव नाम से सुख पूर्वक नित्य विराजते हैं उनका दर्शन करना चाहिए ऐसा करने से मनुष्य महापापों से मुक्त हो जाता है गोधाती, चांडाल, शठ, दुष्टचित, बालगाती या मूर्ख जो भी यहां मरता है वह चतुर्भुज होकर अनन्त काल तक वैकुंठ में वास करता है देवरिशे प्रियाग में जो माघिस्नान करता है उसके पुन्य फल की कोई गणना नहीं है मत्से पुराण में आया है कि तीर्थ राज प्रियाग की महीमा के विशय में महराज धिस्टिर के द्वारा उचने पर मारकंड़य रिशी जी ने कहा है कि हे राजन प्रियाग महतमय का वंणन सैक्रों वर्षों में भी नहीं किया जा सकता है फिर भी मैं संक्षेप में वंणन कर रहा हूं प्रियाग में साथ हजार धनुर्धर वीर गंगा की रक्षा करते हैं तथा साथ घोरों से जुते हुए रथ पर चलने वाले सूर्य सदा यमुना की देख भाल करते रहते हैं इंद्र विशेश रूप से सदा प्रियाग की रक्षा में तत्पर रहते हैं श्रीहरी देवताओं को साथ लेकर पूरे प्रियाग मंदल की रक्षा करते हैं महिश्वर हाथ में त्रिशूल लेकर सदावट व्रक्ष की रक्षा करते हैं देवगण इस सर्वपापहारी मंगल मैस्थान की रक्षा में तत्पर रहते हैं इसलिए इस लोक में अधर्म से घिरा हुआ मनुश्य प्रयाग छित्र में प्रवेश नहीं कर सकता नरेश्वर यदि किसी का स्वलफ अथवा उससे भी थोड़ा पाप होगा तो वह सारा का सारा प्रयाग का स्मन करने से नस्ट हो जाएगा क्योंकि ऐसा विधान है कि प्रयाग तीर्थ के दर्शन नाम संकीर्थन अथवा मृतिका का स्पर्ष करने से मनुष्य पाप से मुक्त हो जाता है राजेंद्र प्रयाग छेत्र में पांच कुंड है उन्ही की मध्य में गंगा बहती है इसलिए प्रियाग में प्रवेश करते ही उसी शन पाप नस्त हो जाता है मनुष्य कितना भी बड़ा पापी क्यों ना हो यदि वह हजारों योजन दूर से भी गंगा का इस्मन करता है तो उसे परमगती की प्राप्ती होती है गंगा का नाम लेने से मनुष्य पाप से छूट जाता है दर्शन करने से उसे जीवन में मांगलिक अवसर देखने को मिलते हैं तथा स्नान और जलपान करके तो वह अपनी साथ पीडियों को पावन बना देता है वहां सूर्य कन्या महा भागा यमुना देवी जो तीनों लोकों में विख्यात है नदी रूप में आई हुई है और साक्षात भगवान शंकर वहां निट्य निवास करते हैं इसलिए हे युधिष्टिर यह पुण्य प्रद प्रयाग मनुश्यों के लिए दुरलब है राजिंद्र देव दानव गंधर वरिशी सिध्ध चारण आदी गंगा जलका स्पर्श कर स्वर्ग लोक में विराजमान होते हैं दुखियों दरिद्रों और निश्चित व्यवसाय करने वालों के कल्यान के लिए प्रयाग छित्र ही प्रशस्त कहां गया है इसे कभी कहीं प्रकट नहीं करना चाहिए सुरेष्ठ रिशियों का कथन है कि जो मनुष्य रोग गरस्त दीन अथवा व्रध होकर गंगा और यमुना के संगम में प्राणों का त्याग करता है वह तपाय हुए स्वन की सी कांती वाले एवं सूर्य सदर्ष तेजस्वी विवानों द्वारा स्वर्ग में जाकर गंधर्वों और अपसराओं के मध्य में आनंद का उपभोग करता है और अपने अभिष्ट मनोरतों को प्राप्त कर लेता है वहाँ वह संपून रतनों से सुशोभित अनेक रंगों की ध्वजाओं से मंदित अपसराओं से खचाखच भरे हुए शुभ लक्षन संपन दिव्य विमानों में बैठकर आनंद मनाता है तथा मांगलिक गीतों और बाजों के शब्दों द्वारा नींद से जगाया जाता है इस प्रकार जब तक वह अपने जन्म का स्मन नहीं करता तब तक स्वर्ग लोक में प्रतिष्ठित होता है ततपस्चात पुण्यशीन हो जाने पर उसका स्वर्ग से पतन हो जाता है इस प्रकार स्वर्ग से भ्रस्ट हुआ वह जीव सुवन रत्न से परिपून एवं सम्रध कुल में जन्म धारन करता है और समयानुसार उनह उसी तीर्थ का स्मन करता है तथा स्मन आने से पुनह उस प्रयाग छेत्र की यात्रा करता है रिशी वरों का कथन है कि मनुष्य चाहे देश में हो अथवा विदेश में घर में हो अथवा वन में यदि वह प्रयाग का स्मन करते हुए प्राणों का परित्याग करता है तो ब्रह्म लोक को प्राप्त होता है नारद पुराण में प्रयाग महतमय की चर्चा करते हुए कहा गया है कि गंगा में जहां कहीं भी स्नान किया जाए वह कुरुछित्र के समान पुन्य दायनी है उससे दस गुणा पुन्य देने वाली गंगा वह बताई गई है जहां वह विंध्य परवत से संयुक्त होती है काशी की उत्तरवाहिनी गंगा विंध्य परवत के निकट वर्तनी गंगा से सौ गुनी पुन्य दाइनी कही गई है काशी से भी सौ गुना पुन्य वहां बताया गया है जहां गंगा यमुना से मिलती है वह भी जहां तक पश्चिम वाहिनी है वहां उसमें सह्स्त्रगुना कुन्य प्राप्त होता है पश्चिम वाहिनी गंगा गर्षन मात्र से ही ब्रहण अत्या आदी पापों का निवारण करने वाली है पश्शिमा भिमुकी गंगा यमुना के साथ मिली है वे सौ कल्पों का पाँप हर लेती है माघ मास में तो वे और भी दुरलब है प्रत्वी पर वे अमरत रूप कही जाती है गंगा और यमुना के संगम का जल वेणी के नाम से फ्रसिद्ध है जिसमें माघ मास में दो घडी का स्नान देवताओं के लिए भी दुरलब है प्रत्वी पर जितने तीर्थ तथा जितनी पुरियां है वे मकर राशी पर सूर्य के रहते हुए माघ मास में वेणी में स्नान करने के लिए आती है भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णू और भगवान महादेव, रुद्र, अधित्य, मरुदगण, गंधर्व, लोकपाल, यक्ष, किन्नर, गोहक, अनिमादी गुणों से युक्त, अन्यान्याय तत्वदर्शी पुरुष, ब्रह्माणी, पार्वती, लक्ष्मी, शची मेधा, अधिती, रती, समस्त देवपत्निया, नागपत्निया, तथा समस्त पित्रगण, ये सब के सब माघ मास में त्रिवेणी स्थान के लिए आते हैं, सत्ययुग में तो उक्त सभी तीर्थ प्रत्यक्ष रूप धारन करके आते थे, किन्तु कलियुग में वे छिपे पापियों के संगदोश से काले पड़े हुए संपून तीर्थ प्रयाग में माघ मास में स्नान करने से श्वेत वर्ण के हो जाते हैं, गोविंद, अचियूत, माधव, देव, मकर राशी पर सूरे के रहते हुए, माघ मास में त्रिवेणी के जल में किये हुए, मेरे इस स् दुस्ट हों, आप शास्त्रोक्त फल देने वाले हैं, इस मंत्र का उच्चारण करके मौन भाव से स्नान करें, वासु देव, हरी, कृष्ण और माधव आदी नामों का बार बार स्मन करें, मनुष्य अपने घर पर गरम जल से साथ वर्षों तक जो स्नान करता है, उसके समान फल की प्राप्ती सूरे के मकर राशी पर रहते समय, एक बार के स्नान से हो जाती है, बाहर बावड़ी आदी में किया हुआ स्नान, बारह वर्षों के स्नान का फल देने वाला है, पोखरे में स्नान करने पर उससे दूना और नदी आदी में स्नान करने पर चागुना फल प्राप्त होता है, देवकुंड में वही फल दस गुना और महा नदी में सौ गुना होता है, दो महा नदीयों के संगम में स्नान करने पर चार सो गुने फल की प्राप्ती होती है, किन्तु सूर्य के मकर राशी पर रहते समय प्रयाग की गंगा में स्नान करने मात्र से वह सारा फल सहस्त्र गुना होकर मिलता है प्रयाग कीर्थ को पूर्व काल में भगवान ब्रह्मा जी ने प्रकट किया था जिसके गर्भ में माता सरस्वती छिपी है वह श्वेत और शाम जल की धारा ब्रह्म लोक में जाने का मार्ग है गंगा का जल यदी माघमास में सुलब हो तो वह पाप उरूपी इंधन को जलाने के लिए दावानल गर्भवास के कस्ट को नाश करने वाला तधा विष्णु लोक एवं मुक्ष की प्राप्ती कराने वाला बताया गया है इतना ही नहीं स्वर्गवासी देवता सदा यह गाया करते हैं कि क्या प्रयाग में कभी माघमास हमें मिलेगा जहां स्थान करने वाले मानव फिर कभी गर्भकी वेदना का अनुभव नहीं करते और भगवान विष्णु के समीप स्थित होते हैं जल और वायू पीकर रहने पत्ते चबाने देह सुखाने देर्ग काल तक घोर तपस्या करने और योग साधने से मनुष्य जिस गती को प्राप्त होते हैं उसे प्रयाग के स्नान मात्र से ही पा लेते हैं प्रयाग मंडल का विस्तार पांच योजन हैं वहां तीन कुंड हैं उनके बीच में गंगा हैं प्रयाग में प्रवेश करने मात्र से पापों का तत्काल नाश हो जाता है जो पवित्र है वह मन और इंद्रियों को सैयम में रख कर हिंसा से दूर हो यदि श्रद्धा पूर्वक स्नान करता है तो वह पाप मुत्द होता है और परमपद को प्राप्त करता है नैमिश, पुष्कर, गौतीर्थ, सिंधू सागर संगम, गया, धैनुक और गंगा सागर संगम ये तद्धा और भी जो बहुत से पुन्यमय परवत हैं वे सब मिलकर तीन करोड़ दस हजार तीर्थ प्रयाग में विद्यमान है सूर्य पुत्री यमुना देवी तीनों लोकों में विख्यात हैं वे लोकपावनी यमुना प्रयाग में गंगा से मिली हैं गंगा और यमुना के बीच का भूभाग प्रत्वी पर सर्वोतम माना गया है तीनों लोकों में प्रयाग से बढ़कर परम पवित्र तीर्थ नहीं है। प्रयाग परम पद स्वरूप है। उसका दर्शन करके मनुश्य सब पापों से मुक्त हुजाते हैं। संपून देवताओं से सुरक्षित प्रयाग तीर्थ में जाकर जो ब्रह्मचर्य का पालन तधा देवता और पित्रों का तरपन करते हुए एक मास तक वहाँ निवास करता है। वह जहां कहीं भी रहेकर संपून मनुवांचित कामनाओं को प्राप्त कर लेता है। गंगा और यमुना का संपून लोकों में विख्यात है। वहां भक्ती पूर्वक स्नान करने से जिसके जिसके मन में जो जो कामना होती है उसकी वही कामना अवश्य पून हो जाती है। हरिद्वार प्रयाग और गंगा सागर संगम में स्नान करने मात्र से मनुष्य अपनी रुची के अनुसार भगवान भ्रहमा भगवान विष्णु तथा भगवान शिव के धाम में चला जाता है। माघ मास में सीता सित संगम के जल में जो स्नान किया जाता है वहें सौ कोटी कलपों में भी कभी पुन्रा व्रती का अवसर नहीं देता। प्रियाग के ही अंतरगत प्रतिस्ठान पूर जूसी में एक अत्यंत विख्यात कूप है। वहां मन को सायम में रख कर स्नान करने के पश्चात देवताओं और पित्रों का तरपन करे और ब्रह्म चर्य का पालन करते हुए क्रोध को जीते। इस प्रकार जो तीन रात वहां निवास करता है वह सब पापों से शुद्ध चित हो अश्व मेध यग्या का फल पाता है। प्रतिस्ठान से उत्तर और भगी रथी से पूर्व हंस प्रतपन नामक लोक विख्यात तीर्थ हैं। वहां स्नान करने मात्र से अश्व मेध यग्या का फल प्राप्त होता है। और जब तक चंद्रमा और सूर्य रहते हैं तब तक वह स्वर्ग लोक में प्रतिस्ठित होता है। तदंतर वासु की नाग से उत्तर भोगवती के पास जाकर दशाव मेध तीर्थ है। वह परम उत्तम माना गया है। वहां स्नान करके मनुष्य अश्व मेध यग्या का फल पाता है। और इह लोक में धनाड्य रूपवान दक्षदाता एवम धार्मिक होता है। चारों वेदों का स्वाध्याय करने वाले पुर्षों को जो पुन्य प्राप्त होता है। सत्यवादियों को जो फल मिलता है और अहिंसा के पालन से जो धर्म होता है। उन सब का फल दशाश्व मेध तीर्थ में जाने मात्र से मिल जाता है। पायसी के उत्तर और प्रयाग के दक्षिन तट पर श्रण मोचन नामक तीर्थ है जो परम उत्तम माना गया है वहां स्नान करके एक रात रहने से मनुश्य सब श्रणों से मुक्त हो जाता है और देवता होकर स्वर्ग लोक में जाता है प्रयाग में मुंडन कराना अत्या आवशक होता है क्योंकि मनुश्यों के सब पाप केशों की जड़का आश्रें लेकर टिके रहते हैं अतहे प्रयाग तीर्थ में इस्नान करने से पहले मुंडन करा लेना चाहिए यदि पोश और माघ के महीने में श्रवन नक्षत्र व्यती पात योगत अथा रवी वारसे युक्त अमावस्या तिथी हो तो उसे अधोर्दय पूर्वक समझना चाहिए इसका महत्व सौ सूर्य ग्रहन से भी अधिक होता है यदि प्रयाग तीर्थ में अरुनोदाय के समय माघ मास शुकला सफ्तमी प्राप्त होतो वह एक हजार सूर्य ग्रहनों के समान है यदि आइना अरंभ के दिन प्रयाग का स्नान मिले तो कोटी गुना पुन्य होता है और विश्व योग में लाख गुने भल की प्राप्ती होती है शड़तीती तथा विश्णुपदी में सहिस्त्र गुना पुन्य प्राप्त होता है अपने वैभव विस्तार के अनुसार सबको प्रयाग में दान करना चाहिए इससे तीर्थ का फल बढ़ता है जो गंगा और यमुना के संगम पर कन्यादान करता है वह उस पुन्य कर्म के प्रभाव से कभी भयंकर नर्क का दर्शन नहीं करता प्रयाग प्रतिष्ठान से लेकर वासुकी नाग के तालाब से आगे तक कंबल और अश्वतर नामक जो दोनो नाग है वहां से बहु मूलक नाग तक का जो भूभाग है यही प्रजापती छित्र है जो तीनों लोकों में विख्यात है इस छित्र में जो स्नान करते हैं वे स्वर्ग में जाते हैं और जो मर जाते हैं उनका फिर जन्म नहीं होता सनमार्ग में स्थित बुद्धी मान योगी को जो गती प्राप्त होती है वही गंगा यमुना के संगम में प्राण त्याग करने वाले को भी मिलती है प्रियाग के दक्षण यमुना तट पर विख्यात अगनी तीर्थ है पश्चे में धर्मराज तीर्थ है वहाँ जो स्नान करते हैं वे स्वर्ग में जाते हैं और जो मरते हैं उनका फिर संसार में जन्म नहीं होता यमुना के उत्तर तट पर बहुत से पापनाशक तीर्थ हैं जो बड़े-बड़े मुनीश्वरों से सेवित हैं उनमें स्नान करने वाले स्वर्ग लोक को जाते हैं और जो मर जाते हैं उनका मुक्ष हो जाता है गंगा और यमुना दोनों का पुण्य फल एक समान हैं केवल जेठी होने से गंगा सर्वत्र पूजी जाती हैं पद्म पुराण में प्रयाग तीर्थ की महिमा के विशय में एक बहुत ही सुन्दर कथा आई है जो इस प्रकार है न्रमदा नदी के किनारे महिश मती पूरी में एक रूप योवन संपना नाच गान में निपुन मोहिनी नाम की वैश्या रहती थी धन के लोभ में उसने अनेक महापाप किये थे व्रधा अवस्था आने पर उसको सदबुद्धी आई और उसने अपना धन बगीचे, पोखरे, बावली, कुवा, देवमंदिर और धर्मशाला बनवाने में लगाया यात्रियों के लिए भोजन और जगह जगह जलकी भी व्यवस्था की एक बार वह बिमार पड़ी और अपना सारा धन ब्रहमनों को देना चाहा पर रहमनों के ना लेने पर उसने एक भाग अपनी दासियों को और दूसरा परदेशी यात्रियों को दे दिया और स्वयम निर्धन हो गई इस समय जर द्रवा नामक मोहिनी की एक सक्षी उसकी सेवा करती थी भाग्यवश कुछ दिनों में वह अच्छी हो गई पर निर्धन्ता की अवस्था में जर्दववा के घर रहने में उसे बड़ा संकोच हुआ और वह घर से निकल गई एक दिन मोहिनी वन के मार्ग से जा रही थी चोरों ने उसके पास धन समझ कर लोभ से उसे मार दिया पर जब धन नहीं मिला तब वे उसे वन में ही छोड़ कर चल दिये अभी मोहिनी की सांसे चल रही थी उसी समय एक वान प्रस्थी महत्मा इस प्रयाग के जल को कमंडलू में लिये वहाँ आँ पहुँचे और तीर्थ की महिमा कहते हुए उन्होंने मोहिनी के मुख में वह जल डाल दिया उस समय मोहिनी के मन में किसी राजा की महरानी बनने की इच्छा थी मुख में प्रयाग का जल पड़ते ही मुहिनी मर गई और दूसरे जन्म में वह द्रविन देश में राजा वीर वर्मा की हिमांगी नामक महरानी हुई राजमंत्री की लड़की कला उसकी सखी थी एक दिन हिमांगी कला के घर गई और कला ने एक सोने की पेटी में उसे एक विचित्र पुस्तक दिखाई जिसमें अवतारों के चित्रों के साथ साथ सारे भुगोल का मानचित्र था मानचित्र देखते देखते हे मांगी की द्रस्टी इस प्रयाग तीर्थ पर पड़ी और उसे तुरंत अपने पूर्व जन्म का अस्मन हुआया तदंतर उसने घर लोड़ कर अपने पती से पूर्व जन्म की सारी घटनाएं सुना कर प्राथना की कि नाथ मैं उस तीर्थ जल के प्रसाद से ही आपके घर की रानी बनी हूँ इस समय आपके साथ चल कर तीर्थ राज प्रयाग का दर्शन करना चाहती हूँ जब मैं उस तीर्थ राज के लिए चल पड़ूंगी तभी अनजल ग्रहन करूंगी राजा के पूरा विश्वाश ना करने पर उसी समय आकाश वानी ने कहा राजन तुम्हारी पत्नी का कथन सत्य है परम पवित्र प्रयाग तीर्थ में जाकर तुम स्नान करो इससे तुम्हारी सारी इच्छाएं पून होंगी तब तो राजा आकाश वानी को नमश्कार करके मंत्री को सारा भारसों ही मांगी के साथ चल पड़े और कुछ दिनों में प्रयाग आ पहुँचे इस प्रयाग स्नान के पुर्ण्य से हम पर भगवान विश्नु प्रसन हों इस इच्छा से तीर्थ में स्नान करते ही भगवान विश्नु और भगवान ब्रह्माजी क्रमशह गरुड और हंस पर बैठे हुए वहां आ पहुँचे राजा वीर वर्मा ने मस्तक जुका कर भगवान के दोनों स्वरूपों को प्रणाम किया और एकाग्रचुत से उनकी विलक्षन स्तूती की फिर हिमांगी ने उनका स्तवन करके मनोरत पून करने की प्राथना की भगवान विश्णू और भगवान ब्रह्मा जी ने प्रसन होकर हिमांगी की बड़ी प्रशंशा की और फिर दोनों को अपने साथ ले सत्य लोक में चले गए बोलिये प्रयाग तिर्थ की जय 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 श्री हरी जय जय श्री हरी जय जय शिव शंकर जय जय शिव शंकर अवंती का महतमय आधुनिक लोग अवंती का पूरी को उज्जैन कहते हैं उज्जैन का दूसरा नाम महाकाल पूरी भी है महाकाल पूरी का नाम प्रतेक युग में परिवर्तित होता रहता है इसके संबंध में कहा गया है कि इस समय इस स्थान को प्रतवी का नाभी देश कहा गया है द्वादश जोतिर लिंगों में महाकाल लिंग यहीं है और 51 शक्ती पीठों में यहां एक शक्ती पीठ भी है द्वापर में श्रीकृष्ण बलराम यहीं महरिशी सांधीपनी के आश्रम में अध्यन करने आए थे महराज विक्रमादित्य के समय उज्जायनी भारत की राजधानी थी भारतिय जोतिश शास्त्र में देशांत्र की शून्य रेखा उज्जायनी से प्रारंभ हुई मानी जाती है यह सब्त पुरियों में एक पुरी है यहां वारहवें वर्ष में कुम्भ का मेला लगता है नारद पुरान का कथन है कि अवंती तीर्थ का तथा देववन्ध भगवान का महतमय अपार है महाकाल वन परम पवित्र एवं परम उत्तम तपो भूमी है महाकाल वन से बढ़कर दूसरा कोई छेत्र इस प्रत्वी पर नहीं है यहां कपाल योग नामक तीर्थ है जिसमें भक्ती पूर्वक स्नान करने से ब्रह्म हत्यारा मनुष्य भी शुद्ध हो जाता है अवंती के प्रतेक कल्प में भिन भिन नाम होते हैं यह था कनक श्रंगा, कुश स्थली, अवंतीका, पद्मावती, कुमुदवती, उज्जयनी, विशाला और अम्रावती जो मनुष्य शिप्रा नदी में स्नान करके भगवान महिश्वर की पूजा करता है वह भगवान महदेवजी तथा महदेवजी की क्रपा से संपून कामनाओं को पा लेता है शिप्रा नदी सर्वत्र पुन्य दायनी, अतीशय पवित्र तथा पापहारिनी है परन्तु अवंती पूरी में उसका महत्व बहुत बढ़ जाता है पूर्वकाल में भगवान विश्णू के जय और विजय नामवाले दो द्वारपाल थे वे दोनों सदा वैकुंध के द्वार पर खड़े रहते थे एक समय भगवान ब्रह्मा जी के मानस फुत्र संकादी स्विच्छा से विश्णू जी के परमधाम में पधारे द्वार पर आते ही द्वारपालों ने सहसा रूप दिया द्वारपालों के इस बरताव से संकादीकों को बहुत बड़ा दुख हुआ परिणामत अहर उन मुनी कुमारों ने जय विजय को असुर होने का शाप दे दिया संकादी कुमारों के द्वारा शापित होकर वे दोनों जय और विजय ततकाल आसूरी योनी में चले गए वे दोनों प्रथम जन्म में हिरनायक श्यप और हिरनायक्ष दूसरे जन्म में कुम्भकरण तथा रावण और तीसरे जन्म में दंतवक्त्र एवं शिशुपाल कहिलाए हिरनायक्ष नामक देत्य बड़ा बलवान था उसके अत्याचारों से चारों और हाहकार मच गया वहे प्रथवी को रसातल लेकर चला गया संसार की ऐसी दुर अवस्था देख भगवान विश्णु ने वारह रूप से प्रकट होकर प्रथवी का उध्धार किया हल स्वरूप चारों दिशाओं में जो कोलाहल होते रहते थे वे सब शांत हो गए उन्ही भगवान वारह के हरदय से यह सनातन नदी शिफ्रा प्रकट हुई है जो आनंद मैं जल से परिपून तथा आनंद दायक वर देने वाली है रमणिय महाकाल वन में एक परम सुन्दर पदमावती पूरी है उस पूरी में परम रमयय एक सुन्दर कुंड है उसमें सनान करके सब मनुष्य सनातन शिवलोक को चले जाती है उसी सुन्दर वन में लोक पावनी शिफ्रा लीन होई है भगवान वारह ने समस्त दुस्ट राक्षशों का संगार करके जब देवताओं को निर्भय कर दिया तब इंद्र आदी सब देवताओं ने हात जोड़ कर उन महा विष्णु को नमशकार किया और सामने खड़े होकर स्वर्ग प्राप्ती का उपाय पूछा देवताओं को आश्वस्त करते हुए भगवान वारह ने कहा देवताओं महकालवन में तुम्हारी मनोरत सिध्धी का कारण भूत गुह से भी गुह पुन्य स्थान है जहां मेरे शरीर से उत्पन हुई शिप्रा नदी लीन हुई है वह स्थान लिन गंगा के नाम से विख्यात है जहां सरीताओं में स्रेष्ठ लिन गंगा प्राची सरस्वती पुष्कर गया तीर्थ तधा शुभ पुरुशोतम सरूवर है उस शिप्रा नदी को जाओ भगवान वाराह का यह वचन सुनकर भगवान ब्रह्मा इंद्र आदी सब देवता परम सुंदर महकाल वन में जहां सरीताओं में स्रेष्ठ शिप्रा बहती है वहां गये वहां स्नान दान आदी शुभ कर्म करके उस पुण्य के प्रभाव से वे अपने अपने लोक को प्राप्त हुए इस प्रकार शिप्रा नदी संपून लोकों को पवित्र करने वाली बताई गई है स्कंद पुरान अवंत्य खंड अवंती छेत्र महतमय वर्णन में आया है जहां भगवान महाकाल है शिप्रा नदी है और सु निर्मल गती मिलती है उस उज्जायनी में भला किसे रहना अच्छा ना लगेगा महानदी शिप्रा में स्नान करके जो कठिनाई से मिलता है तथा महाकाल को नमशकार कर लेने पर फिर रित्यू की कोई चिंता नहीं रहती कीट या पतंग भी मरने पर रुद्र का अनुचर होता है अवन्ती का महत्मे के संबंध में सकंद पुराण की स्पस्ट मान्यता है कि उज्जायनी में प्राणी मर कर शव होने पर भी ना तो दुर्गंध को प्राप्त होता है और ना सड़ता ही है वहाँ पर कभी भी यमदूत प्रवेश नहीं करते और वहाँ पर करोणों शिव पदपद पर वर्तमान है एक ही जोतरलिंग हाटकेश महाकाल और तारकेशवर इन तीनों रूपों में तरलोक्य में व्याप्त होकर स्थित है जो द्वी जाती गण इस उज्जायनी सिध्वट में जोती स्वरूप जोतरलिंग अधवा श्री महाकालेशवर के दर्शन करते हैं वे पुन्यराशी परम जोती को देख लेते हैं संसार के जिन दीन दुखियों ने कभी भी महाकालेशवर के लिंग का दर्शन किया हैं उन्हें ना तो महापाप छूते हैं और ना यम दूत गण ही सताते हैं महाकाल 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 इस प्रकार सर्वदा स्मन करने वालों को काम देव के पिता श्री विश्णू और शत्रू श्री शिव ये दोनों स्मन करते रहते हैं सकंद पुराण में अवंती छेत्र महतमय के अंतरगत शिप्रा महतमय की एक बहुत ही सुन्दर कथा मिलती है एक समय की बात है भगवान शिव हाथ में कपाल लेकर नाग लोग की भोगवती पूरी में भिक्षा के लिए गए और घर घर घूम कर उन्होंने भिक्षाम देही अर्थात भिक्षा दो की रट लगाई किन्तु उन भूके भगवान शिव को किसी ने भी भिक्षा नहीं दी तब वे पूरी से बाहर निकले और उस स्थान पर गए जहां नाग लोग के सरंग्षन में अमरत के 21 कुंड भरे हुए थे वहां पहुँचकर सर्वांत्र अंतर्यामी भगवान शंकर ने अपने तृतिय नेत्र के मार्ग से अमरत के समस्त कुंडों को पी लिया और फिर वहां से उठकर चल दिये यह सब देख सुनकर समस्त नाग लोक काप उठा और सब एक दूसरे से पूछने लगे यह किसका कर्म है किसने क्या कर दिया है जिससे इन कुंडों का अमरत यहां से चला गया परस पर ऐसा कहें कर वासु की आदी सभी नाग किसी महत्मा का अप्राद हो जाने की आशंका से नगर छोड़ कर बाहर निकले और क्या करें कहां जाएं अब हमारा जीवन निर्वह कैसे होगा इत्यादी रूप से चिंता प्रकट करते हुए स्तुरी बालकों के साथ वे मन ही मन भगवान श्री हरी की शरण में गए तब उन पर अनुग्रह करने के लिए आकाश वानी होई नागगण तुम लोगों ने घर पर आये हुए देवता का अपमान किया अतीथी सतकार का समय जानकर हाथ में कपाल लिए भिक्षू के वेश में भिक्षा लेने के लिए साक्षात भगवान शंकर तुम्हारे द्वार पर आये थे परन्तु भोगवती पूरी में किसी ने भी उनको भिक्षा नहीं दी तब वे बाहर चले गए हैं इसी व्यती क्रम के कारण तुम्हारे कुंडों का संपूर अम्रत नस्ट हो गया है अब तुम लोग पाताल से निकल कर उत्तम महाकाल वन में जाओ वहां तीनों लोगों को पवित्र करने वाली स्रेष्ट नदी शिप्रा बहती है जो समस्त कामनाओं और हलों को देने वाली है वहां जाकर तुम सब लोग विधी पूर्वक स्नान और देवाधी देव भगवान शिव का भजन करों ऐसा करने पर नाग लोक में तुम्हारी नस्ट हुई अमरत राशी उनह प्राप्त हो जाएगी इस आकाशवानी को सुनकर सब नाग स्तुरी बालक और व्रद्धों के साथ महाकालवन में गए उन्होंने उस त्रिभुवन बंदिता शिप्रा नदी का दर्शन किया इस से उन्हें बड़ी प्रसंता हुई और वहां स्नान दान आदी करके उन्होंने महादेव जी की अराधना की कभी मलीन ना होने वाली कमल पुष्पों की माला नाना प्रकार के भूल अक्षत वस्त्र पुष्पहार अनुलेपन चंदन गंध धूपदीप नेविध्य तांबूल दक्षिना और कपूर की आरती आदी पूजन सामगरी लेकर वे सब के सब महादेव जी की सेवा में उपस्थित हुए बोलिये उज्जाए नतीर्थ की जै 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 श्रीहरी जै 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 श्रीहरी जै जै शिवशंकर जै जै शिवशंकर नासिक महतमय नासिक को गोदावरी पंचवटी और गौत्मी आदी नामू से भी जाना जाता है जहां श्री लक्ष्मन जी ने रावन की बहन शुर्प नखा की नाक काटी थी और जहां सीता हरण हुआ था वह स्थान नासिक पंचवटी के नाम से प्रसिद्ध है नासिक पंचवटी से थोड़ी दूर भगवान त्रमकेश्वर का स्थान है यहां के निकटवर्ती ब्रह्मगिरी नामक पर्वत से पूत सलीला गोदावरी निकलती है जो महत्यमय उत्तर भारत में पाप विमोचनी गंगा का है वही दक्षिन में गोदावरी का है दक्षिन में यह गंगा नाम से ही प्रख्यात है जैसे इस प्रथवी पर गंगा उत्रण का श्रय तपस्वी भगिरत को है वैसे ही गोदावरी का प्रवहा रिशी स्रेश्च गौतम की घोर तपस्या का भल है जो उन्हें भगवान आशुतोश से प्राप्त हुआ था भगिरत के प्रत्न से भूतल पर अव्तरित हुई माता गंगा जैसे भगिरती कहलाती है वैसे ही गौतम रिशी की तपस्या के फल स्वरूप आई हुई गौदावरी का दूसरा नाम गौतमी है इनकी भी महिमा बहुत अधिक है गहस्पती के सिंग राशी में आने पर यहां बड़ा भारी कुंभ का मेला लगता है इस कुंभ के अवसर पर गौदावरी स्थान का बड़ा भारी महतमय है इन्ही उन्य तोया गोदावरी के उदगम स्थान के समीप स्थित त्रयम्बकेश्वर भगवान की भी बड़ी भारी महिमा है गौतम अरिशीत अथा गौदावरी के प्राथन अनुसार भगवान शिव ने इस स्थान में निवास करने की क्रपा की और त्रयम्बकेश्वर नाम से विख्यात हुए मंदिर के अंदर एक छोटे से गड़े में तीन छोटे छोटे लिंग है जो भगवान भ्रहमा, भगवान विश्णू और भगवान शिव इन तीनों देवों के प्रतीक माने जाते हैं भगवान शिव पुरान के अनुसार त्रयम्बकेश्वर के दर्शन और पूजन करने वाले की इस लोक और परलोक में सदा आनन्द रहता है ब्रहमगिरी परवत के उपर जाने के लिए चौडी-चौडी 700 सीडियां बनी हुई हैं इन सीडियों पर चड़ने के बाद राम कुंड और लक्षमन कुंड मिलते हैं और शिखर के उपर पहुचने पर गौमुख से निकलती हुई भगवती गौदावरी के दर्शन होते हैं नासिक महतमय के वर्णन प्रसंग में शिव पुरान रुद्र सहिता अध्याय 24 में कहा गया है इसका आश्या यह है कि सिंग की ब्रहस्पती में संपून देवता तथा तीर्थ पुषकर आदी सरोवर गंगा आदी नदियां वासुदेव आदी अनेक देवता गौत्मी में निवास करते हैं गौदावरी में सिहस्थ पर्व के समय देव, दानव, यक्ष और मनुष्य आदी जो कोई गौत्मी गंगा का स्नान तथा पान करेगा वह समस्त संकटों से मुक्त होकर सर्व विजय होगा सिहस्थ गुरू के समय गौदावरी में विधी पूर्वक स्नान, पूजा पाठ तथा दान करने से मुक्ष पद की प्राप्ती होती है जो मनुष्य गौदावरी में कुम्भ पर्व के समय इंद्रतीर्थ में स्नान कर त्रयमकेश्वर के दर्शन करता है वह समस्त पापों से छुटकारा प्राप्त कर इंद्रलोक में जाता है और कुम्भ पर्व पर इंद्रतीर्थ में स्नान दान आदी कर पित्रों का श्राध तरपन करता है वह पित्रशन से मुक्त होकर अक्षय सुख की प्राप्ती करता है रुद्र सहिता अध्याय 27 में वर्णन आया है कि जो कोई कुम्भ पर्व के अवसर पर सीहस्त में गोदावरी में विधी पूर्वक स्नान तथा त्रयंबक का दर्शन करता है उसे समस्त तीर्थों के स्नान तथा समस्त देवताओं की अराधना एवं दर्शन का पुन्य फल प्राप्त होता है साथ ही उस मनुष्य के समस्त पापों की निवरती भी हो जाती है वैसे तो तीनों लोकों में व्याप्त रहने वाली गौदावरी के स्नान दर्शन एवं निवास का सरवदा विशेश महत्व रहता है किन्तु सिहस्त कुम्भकाल में उसका विशेश महत्व बढ़ जाता है इसका कारण है कि गौदावरी सिहस्त कुम्भकाल में अपने समस्त अंगों को स्वर्ग और पाताल से खीच कर त्रयम्बक छेत्र गौदावरी नासिक में निवास करती है गौदावरी स्थित गौत्मी गंगा के किनारे से चारों और दस दस योजन के अंतर में जो मनुष्य जन्मग्रहन करता है उसका पित्रों सहित उधार हो जाता है शिवपुराण में तो गौत्मी अर्थात गौदावरी के प्राकटए तधा महतमय का बड़ा ही सुन्दर आख्यान मिलता है जिसकी संक्षिप्त कथा इस प्रकार है पूर्वकाल की बात है गौतम नाम से विख्यात एक स्रेष्ठ रिशी रहते थे जिनकी परमधार्मिक पत्नी का नाम अहिल्या था दक्षन दिशा में जो ब्रह्म गिरी है वहीं उन्होंने दस हजार वर्षों तक तपस्या की थी एक समय वहां सौ वर्षों तक बड़ा भयानक अब वर्षन हो गया सब लोग महन दुख में पड़ गए इस भूतल पर कहीं कीला पत्ता भी नहीं दिखाई देता था तब गौतम रिशी ने छह मैने तक तप करके वरुन को प्रसन किया वरुन ने प्रकट होकर वर मागने को कहा रिशी ने वरस्टी के लिए प्राधना की वरुन ने कहा देवताओं के विधान के विरुध वरस्टी ना करके मैं तुम्हारी इच्छा के अनुसार तुम्हें सदा अक्षय रहने वाला जल देता हूँ तुम एक गड़ा तैयार करो उनके ऐसा कहने पर गौतम ने एक हाथ गहरा गड़ा खोदा और वरुन ने उसे दिव्य जल के द्वारा भर दिया तथा परोकार से सुशोभित होने वाले मुनि स्रेष्ठ गौतम से कहा महा मुने कभी शीन ना होने वाला यह जल तुम्हारे लिए तीर्थ रूप होगा और प्रत्वी पर तुम्हारे ही नाम से इसकी ख्याती होगी यहां किये हुए दान, होम, तप, देव पूजन कत्था, पित्रों का श्राध सभी अक्षय होंगे उस जल के द्वारा दूसरों का उपकार करके महरिशी गौतम को भी बड़ा सुख मिला गौतम जी के प्रभाव से उस्वन में सब और अनन्द छा गया एक बार वहां गौतम के आश्रम में जाकर बसे हुए ब्रह्मनों की स्तुरियां जल के प्रसंग को लेकर अहिल्या पर नाराज हो गई उन्होंने अपने पतियों को उकसाया उन लोगोंने गौतम का अनिस्ट करने के लिए भगवान श्री गणेश जी की अराधना की भक्त पराधीन भगवान गणेश जी ने प्रकट होकर वर मांगने के लिए कहा तब ये बोले भगवन यदि आप हमें वर देना चाहते हैं तो कोई ऐसा उपाए कीजिए जिससे समस्त रिशी डांट भटकार कर गौतम को आश्रम से बाहर निकाल दें दुस्त ब्रहमनों की बात सुनकर भगवान गणेश जी ने उन्हें भाती भाती से समझाते हुए कहा ब्रहमनों इस समय तुम उच्चत कारे नहीं कर रहे हो बिना किसी अपराध के गौतम जी पर क्रोध करने के कारण तुम्हारी हानी ही होगी जिन्होंने पहले उपकार किया हो यदी उन्हें दुख दिया जाए तो वहे अपने लिए हितकारक नहीं होता पहले उपवास के कारण जब तुम लोगों को दुख भोगना पड़ा था तब महरीशी गौतम ने जलकी विवस्था करके तुम्हें सुख दिया परन्तु इस समय तुम सब लोग उन्हें दुख दे रहे हो ऐसा करना उचित नहीं है इसलिए तुम लोग कोई दूसरा वर मांगो किन्तु ब्रहमणों ने भगवान गणेश जी की बात नहीं मानी तब भक्तों के अधीन होने के कारण उन शिवकुमार ने कहा तुम लोगों ने जिस वस्तु के लिए प्राथना की है उसे मैं अवश्य पून करूँगा पीछे जो हो नहार होगी होकर ही रहेगी ऐसा कहे कर वे अंतरध्यान हो गए उसके बाद उन दुस्त रिशियों के कुछ चक्र से तधा उन्हें प्राप्त हुए वर के कारण एक दिन गौतम जी के खेत में गणेश जी एक दुर्बल गाय बन कर गए दिये हुए वर के कारण वह गौ कामती हुई वहां जौ आदी चड़ने लगी इसी समय देववश गौतम जी वहां आ गए तधा मुट्टी भर तिनके से उस गौ को हागने लगे उन तिनकों का स्पर्ष होते ही वह गौ प्रत्वी पर गिर पड़ी और रिशी के देखते देखते उसी शन मर गई वे द्वेशी ब्रहमन और उनकी दुस्ट स्थुरियां वहां छिप कर सब कुछ देख रही थे उस गौ के गिरते ही वे सब बोल उठे गौतम ने यह क्या कर डाला गौतम भी आश्चर चकित हो अहल्या को बुला कर दुख पूर्वक बोले देवी यह क्या हुआ कैसे हुआ जान पड़ता है भगवान मुझ पर कुपिद हो गए हैं अब क्या करूं कहां जाओं मुझे हत्या लग जाएगी तत्पश्चात गहमन बोले अब तुम्हें अपना मुख नहीं दिखाना चाहिए गौहत्यारे का मुख देखने पर तत्काल वस्त्र सहित स्नान करना चाहिए जब तक तुम इस आश्रम में रहोगे तब तक अगनी देव और पित्र हमारे दिये हुए किसी भी हव्य कव्य को ग्रहन नहीं करेंगे इसलिए पापी गौहत्यारे तुम परिवार सहित यहां से अन्यत्र चले जाओ विलम बना करो तदंतर गौतम उस स्थान से तत्काल निकल गए और उन सब की आग्या से एक कौस दूर जाकर उन्होंने अपने लिए आश्रम बनाया वहां भी जाकर उन ब्रह्मनों ने कहा जब तक तुम्हारे उपर हत्या लगी है तब तक तुम्हें कोई यज्य यज्यादी कर्म नहीं करना चाहिए किसी भी वैदिक देव यज्य या पित्र यज्य के अनुस्थान का तुम्हें अधिकार नहीं रह कया है मुनीवर गौतम उनके कथना नुसार किसी तरह एक पक्षबिता कर उस दुख से दुखी होकर बारम बार उन मुनियों से अपनी शुद्धी के लिए प्राधना करने लगे उनके दीन भाव से प्राधना करने पर उन ब्रहमणों ने कहा गौतम तुम अपने पाप को प्रकट करते हुए तीन बार सारी प्रत्वी का परिक्रमा करो फिर लोट कर यहां एक महिने तक व्रत करो उसके बाद एक प्रहमगिरी की 101 परिक्रमा करने के पहश्चात तुम्हारी शुद्धी होगी अधवा यहां गंगा जी को ले आकर उनही के जलसे स्नान करो तथा एक करोड पार्थि वलिंग बना कर भगवान महादेव जी की अराधना करो फिर गंगा में स्नान करके इस परवत की ग्यारह बार परिक्रमा करो तत पश्चात सौ घड़ों के जलसे पार्थिव शिव लिंग को स्नान कराने पर तुम्हारा उध्धार होगा तत पश्चात उन ब्रहमनों की आग्या को शिरोधारे कर महरिशी गौतम ने भगवान शिव की उपासना प्रारंभ कर दिया पत्नी सहित गौतम रिशी की अराधना से संतुष्ट हुए भगवान शिव वहां शिवा और प्रमथ गणों के साथ प्रकट होकर बोले महमुने मैं तुम्हारी उत्तम भक्ती से बहुत प्रसन हूँ तुम कोई वर मांगो उस समय भगवान शिव को प्रणाम करके मुनी ने दोनों हाथ जोड कर कहा देव मुझे निश्पाप कर दीजिए इस पर भगवान शंकर ने कहा मुने तुम धन्य हो क्रत करत्य हो और सदा ही निश्पाप हो इन दोस्टों ने तुम्हारे साथ चल किया है वे सब के सब प्रतधन है उनका कभी उध्धार नहीं हो सकता महादेव जी की बात सुनकर महारिशी गौतम ने कहा हे महेश्वर उन रिशियों ने मेरा बहुत बड़ा उकार किया है यदि उन्होंने यह बड़ताव ना किया होता तो मुझे आपका दर्शन कैसे होता उनके इस दुराचार से तो मेरा महान स्वार्थ सिद्ध हुआ है गौतम जी की यह बात सुनकर महेश्वर बड़े प्रसन हुए और बोले विप्रवर तुम धन्य हो सभी रिशियों में स्रिष्ठतर हो मैं तुम पर बहुत प्रसन हूँ तुम मुझसे कोई दूसरा उत्तम वर मांगो इस पर गौतम जी ने कहा हे देवेश यदि आप प्रसन है तो मुझे गंगा प्रदान कीजिए जिससे लोक का महान उकार हो सके ऐसा वर मांग कर गौतम रिशी ने शिव के दोनों चर्णार विंद पकड़ लिए तब शिव ने गंगा से कहा हे देवी तुम मुझी को पवित्र करो और तुरंत वापस ना जाकर वैवस्त मनू के अठारवे कल्यूक तक यहीं रहो तब गंगा जी ने कहा महेश्वर यदी मेरा महत्त मैं सब नदियों से अधिक हो अम्बीका तधा गणों के साथ आप भी यहां रहे तभी मैं इस धरातल पर रहूंगी गंगा जी की बात सुनकर भगवान शिव बोले गंगे तुम धन्य हो मेरी बात सुनो मैं तुमसे अलग नहीं हूँ तधा पी मैं तुम्हारे कथना अनुसार यहां स्थित रहूंगा भगवान शिव की बात सुनकर गंगा जी मन ही मन प्रसन होकर उनकी भूरी भूरी प्रशंशा करने लगी इसी समय देवता प्राचीन रिशी अनेक उत्तम तीर्थ और नाना प्रकार के छेत्र वहां आ पहुँचे उन सबने बड़े आदर से जय जय कार करते हुए गौतम गंगा तथा शिव का पूजन किया तदंतर देवताओं ने मस्तक जुका कर तथा हाथ जोड कर उनकी प्रसंता पूर्वक स्तूती की उस समय प्रसं हुई गंगा और गिरीश ने देवताओं को वर मांगने के लिए कहा तब देवताओं बोले देवेश्वर यदि आप संतुष्ट हैं और सरीताओं में स्रेष्ट गंगे यदि आप भी प्रसंन हैं तो हमारा तथा मनुष्यों का प्रिय करने के लिए आप लोग क्रपा पूर्वक यहां निवास करें इस पर मां गंगा जी ने कहा देवताओं फिर तो सब का प्रिय करने के लिए आप लोग स्वय में ही यहां क्यों नहीं रहते मैं तो गौतम जी के पाप का प्रक्षालन करनके जैसे आई हूँ उसी प्रकार लौट जाऊंगी आपके समाज में यहां मेरी कोई विशेष्टा समझी जाती है इस बात का पता कैसे लगे यदि आप यहां मेरी विशेष्टा सिध्ध कर सकें तो मैं अवश्य यहां रहूंगी इसमें संशे नहीं है मा गंगा जी की बात सुनकर सब देवताओं ने कहा सरीताओं में स्रेष्छ गंगे सबके परमसुहद ब्रहस्पती जी जब जब सिंगराशी पर स्थित होंगे तब तब हम सब लोग यहां आया करेंगे इसमें संशे नहीं है ग्यारह वर्षों तक लोगों का जो पातक यहां प्रक्षालित होगा उससे मलीन हो जाने पर हम उसी पाप राशी को धोने के लिए आदर पूर्वक तुम्हारे पास आवेंगे हमने यह सर्वता सची बात कही है सरीद्वरे महादेवी अतह तुमको और भगवान शंकर को समस्त लोकों पर अनुग्रहत अथा हमारा प्रिय करने के लिए यहां नित्य निवास करना चाहिए गुरु अर्थात प्रहस्पती जब तक सिंगराशी पर रहेंगे तभी तक हम यहां निवास करेंगे उस समय तुम्हारे जल में त्रिकाल स्नान और भगवान शंकर का दर्शन करके हम शुद्ध होंगे फिर तुम्हारी आग्या लेकर अपने अपने स्थान को लोट जावेंगे इस प्रकार उन देवताओं तथा महरिशी गौतम के प्राधना करने पर भगवान शंकर और सरिताओं में स्रिष्ठ मा गंगा दोनों वहां स्थित हो गए वहां की गंगा गौतमी अर्थात गोदावरी नाम से विख्यात हुई और भगवान शिव का जोतिर मय लिंग त्रयंबग कहलाया है यह जोतिर लिंग महन पात्कों का नाश करने वाला है उसी दिन से लेकर जब जब प्रहस्पती सिंगराशी में स्थित होते हैं तब तब सबतीर्थ, छेत्र, देवता, पुष्कर आदी सरोवर, गंगा आदी नदियां तथा श्रिविष्णु आदी देवगण अवश्य ही गौतमी के तटपर पधारते और वास करते हैं वे जब तक गौतमी के किनारे रहते हैं तब तक अपने स्थान पर उनका कोई फल नहीं होता जब वे अपने लोक में लौट जाते हैं तब ही वहाँ इनके सेवन का फल प्राप्त होता है यह त्रयंबक नाम से प्रसिध जोतिर लिंग गौतमी के तटपर स्थित हैं और बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाले हैं जो भक्ती भाव से इस त्रयंबक लिंग का दर्शन पूजन स्तवन एवं वंदन करता है वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है बोलिये नासिक्तीर्थ की जय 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 श्रीहरी जय जय श्रीहरी जय जय शिवशंकर जय जय शिवशंकर अमरत संदेश अमरत कुम्ब पर्व मनुश्य के जीवन में कई प्रकार से अमरतट्व का संचार करता है ज्यान के द्वारा बुद्धी में, श्रद्धा के द्वारा मन में, पवित्रता अर्थात स्नान आदी के द्वारा शरीर में, दान के द्वारा धन में और वासना शोधन के द्वारा समस्त लोक व्यहवार में एक उच्च कोटी का प्रकाश भर देता है जिससे मनुष्य का जीवन उज्वल बन कर कर्तव्य पत्थ की और अग्रसर हो सके। इस प्रकार यह विराट आयोजन अंतह शुद्धी की द्रस्टी से आध्यात्मिक देव प्रसाद की द्रस्टी से आधी दैविक एवं लोक चरित्र में पवित्रता का संचार करने के कारण आधी भौतिक शुद्धी का हेतु है। मनुष्य मृत्यू लोक का प्राणी होकर भी स्वाभवतह अमर्ता का अकांग्शी है। किन्तु अज्यानता के कारण वह यह नहीं जानता कि अमरतत्व सर्वत्र भरपूर है। कोई कण, कोई शन और कोई ऐसा चित नहीं है जिसके अंतराल में अमरत का पर्मानंद दाई शांत स्त्रोत ना लहराता हो। अमरतत्व प्राप्ती का वास्तविक तातपर्य है जीवन की पूर्णता अर्थात मानव जीवन का सरवांगीन विकास। यह प्रतेक देश में, प्रतेक काल में, प्रतेक मनुष्य के लिए अपेक्षित है। इस अपेक्षा की पूर्ती में इस समय इस अम्रत कुम्भ पर्व का महान योग और उप्योग है इस दुरलब अम्रतत्व एवं भगवत तत्व का अनुभव तभी संभव है जब अन्तहकरण की निर्मलता और तीव्र ज्यान द्रस्टी रखते हुए गरुड की भांती भगवान का दासत्व स्विकार किया जाए जब तक मनुष्य होदय गरुड की भांती भगवान का वाहन अर्थात क्रपा पात्र नहीं बन पाएगा तब तक अम्रत उसके निकट रहते हुए भी उससे दूर रहेगा इसकी उपलब्धी या अनुभव के लिए सारस्वत प्रयास करना होगा यदि अम्रत को पाना है तो हरद्यस्थ कालुष्य को प्रयास पूर्वक मिटा कर प्रेम से ओत प्रौत अंतह करन के निर्मान की भगीरत साधना करनी होगी तब ही मानव जीवन के परम पुरुशार्थ और अंतिम लक्षे अम्रतत्व अर्थात इश्वरत्व को प्राप्त किया जा सकता है अंतह परिशुधी या चित निर्मान के इस चिरंतन सत्य और अम्रत तोपम संदेश को जन जन तक पहुचाने के उद्देश से ही हमारी महांदार्शनिक तपह पूत रिशियों ने लोक कल्यान कधा लोक मंगल की पावन भावना से प्रेरित होकर प्रती बारवे वर्ष शास्त्रानुमोदित हरिद्वार प्रयाग उज्जैन और नासिक इन चार पवित्र तीर्थ स्थानों में महा कुंभ पर्व के जन का विधान किया शताब्दियों से अपनी निरंत्रता को अक्षुन रखते हुए यह महापर्व अपनी सर्वमान्य महत्ता और विराट स्वरूप की विशालता के साथ कोटी जनों को धर्म संस्कृती से आज तक जोड़ता चला आ रहा है मानव जीवन में आलोक और अंतह चेतना का संचार करने वाला यह एक ऐसा महन सांस्कृतिक समागम है जो ना केवल आध्यात्मिक चेतना अपीतु रास्ट्रिया चेतना एकता और अखंडता का आधार स्थम्भ भी है विराट महाकुंभ पर्व का यह आध्यात्मिक दार्शनिक तथा संस्कृतिक महत्व एवं उद्देश्य मानव मात्र में विश्व बंधुत्व विश्व प्रेम की शुभ भावना के साथ जीवन के नैतिक मुल्यों तथा आधर्शों के रक्षन हेतु निरंतर विश्व म मंगल की और बढ़ते हुए रहने का शुची सार्थक एवं मंगल प्रयास है यही इस अनुपमय आयोजन का वास्तविक प्रापतवय है और यही वास्तविक साफल्य है इसी शुभ भावना के साथ सर्वे भवन्तु शुखिनह सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पस्यन्तु माकस्टित दुख भाग भवे ओम सांतिही सांतिही शांतिही